फिर से मैं आपके लिए 40 एमसीक्यू क्वेश्चंस लेकर आया हूं, तो जल्दी से सभी स्टूडेंट इस क्लास के साथ जुड़ जाएं। क्लास बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल आप लोगों के लिए होने वाली है, तो बहुत जल्दी से इस क्लास के साथ जुड़ जाएं, ठीक है। तो बिल्कुल शुरुआत कर लेते हैं क्लास की और एक एक करके क्वेश्चन में लेकर चलूंगा, लेकिन सभी स्टूडेंट एक बार क्लास को लाइक कर दें और शेयर कर दें। जिन बच्चों ने अभी तक शेयर नहीं किया है, शेयर जल्दी से कर दें, लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें। और ये क्लास आपकी नॉलेज को गेन करने का काम करती है, साथ ही एक टेस्ट की तरह है, आप अपनी नॉलेज को चेक कर सकते हैं। अपने एक पेपर के ऊपर 1 से लेकर 40 तक सभी नंबर डाल दीजिए, तो जो भी क्वेश्चन आपका सही होता है उसको राइट करते चलिए, जो गलत हो जाता है मान लीजिए उसको क्रॉस कर दीजिए, और लास्ट में फिर 40 में से खुद चेक करके देखना कि 40 में से आपने कितने क्वेश्चन ठीक किए, 35 क्वेश्चन ठीक किए, ये ज़्यादा क्वेश्चन ठीक किए या फिर 30 क्वेश्चन ठीक किए। पर जितने भी क्वेश्चन ठीक कर रहे हैं वो बाद में फिर शेयर करके चले मेरे साथ, ठीक है। तो जल्दी से ये काम कर लीजिए और हम शुरू करते हैं आ, क्लास को। वन बाई वन क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर रहेगा, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से क्लास की शुरुआत करते हैं। लाइक और शेयर जरूर हो जाना चाहिए सभी स्टूडेंट्स की तरफ से, लाइक एंड शेयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तभी हमें मोटिवेशन मिलेगा और तभी हम इन क्लासेस को कंटिन्यू कर पाएंगे। अगर बच्चे नहीं जुड़ेंगे, क्लासेस में बच्चे नहीं आएंगे, आप शेयर नहीं करेंगे तो फिर हम कैसे क्लास को कंटिन्यू कर पाएंगे, ठीक है। हमें भी तो मोटिवेशन तभी मिलेगा ना जब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे क्लास में आएंगे। तो जल्दी से शेयर जरूर से करें, लाइक करना ज़रूरी है बट शेयर करना उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं बिल्कुल पहले क्वेश्चन से, फर्स्ट क्वेश्चन से, और क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण में जिस प्रक्रिया के माध्यम से अधिक प्रकाश ऊर्जा फैली जाती है उसे क्या कहा जाता है? The process through which excess of light energy is dissipated in photosynthesis is called, is known as, क्या कहा जाता है उसको? स्केवेंजिंग बोला जाता है, फोटोलाइसिस बोला जाता है, फोटो फास्फोराइजेशन कहा जाता है, या नॉन फोटोकेमिकल क्वेंचिंग बोला जाता है। क्या बोला जाता है उसको? तो सही आंसर रहेगा इसका नॉन फोटोकेमिकल क्वेंचिंग, ठीक है। डी ऑप्शन इसको बोला जाता है N P Q, non photochemical quenching, जो कि एक प्लांट का एल्गी का एक मैकेनिज्म होता है, ठीक है। N P Q non photochemical quenching एक मैकेनिज्म है जो कि प्लांट और एल्गी के द्वारा किया जाता है, ठीक है, जो कि एडवर्स इफेक्ट होता है हाईलाइट इंटेंसिटी का, उसको उससे प्रोटेक्ट करने के लिए पौधे इसका इस्तेमाल करते हैं, इस मैकेनिज्म को यूज करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है the excess amount of absorb water by plants is liberated out by, पौधों द्वारा अवशोषित पानी की अधिक मात्रा को किसके द्वारा बाहर निकाला जाता है? वाष्पीकरण, ऑस्मोसिस, डिफ्यूजन या फिर ट्रांसपिरेशन, ठीक है। तो बताइए क्या सही आंसर रहेगा? तो सही विकल्प बताइए जल्दी से, ए बी सी डी चार ऑप्शन आपके सामने आपको दिए गए हैं। तो राइट आंसर है यहाँ पर ट्रांसपिरेशन, उसको बोलते हैं स्वेद, ट्रांसपिरेशन, ठीक है। इसको वाष्पोत्सर्जन भी बोला जाता है, वाष्पोत्सर्जन भी बोला जाता है, ठीक है।
तो ट्रांसपिरेशन वो माध्यम है जिसके द्वारा पौधे अवशोषित पानी की अधिक मात्रा को बाहर निकालने का काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following pair is not correctly matched. निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा सही मिलान नहीं है? विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन दे रखा है, vitamin B C, vitamin C ascorbic acid है, vitamin B E alpha tocopherol है या विटामिन डी सनशाइन। तो बताएं सही विकल्प इनमें से कौन सा नहीं है जो सही मिलान नहीं करता है। तो यहाँ पर जो सही आंसर आएगा, थोड़ा सा बच्चे कंफ्यूजन में रहते हैं तो बट आंसर रहेगा इसका डी, क्योंकि यहाँ पर जो पूछ रहा है वो केमिकल नेम के बारे में पूछ रहा है। भाई विटामिन बी सिक्स का केमिकल नेम हो गया पायरिडॉक्सिन, विटामिन सी का हो गया एस्कॉर्बिक, ठीक है, और विटामिन ई का हो गया अल्फा टोकोफेरॉल, ठीक है, जबकि विटामिन डी का होगा कैल्सीफेरॉल, ठीक है, कैल्सीफेरॉल। तो यहाँ पर सनशाइन उसका सोर्स दे दिया, तो सोर्स थोड़ी ना पूछा, जब तीन ऑप्शन में केमिकल नेम पूछा है तो यहाँ भी तो केमिकल नेम ही पूछेगा ना, तो सनशाइन हमारा राइट आंसर रहेगा, मतलब यहाँ पर ये सही मिलान नहीं है, तो इसलिए डी ऑप्शन सही विकल्प आप लगाकर चलेंगे। अगले प्रश्न पर चलते हैं। The enzyme that is present in the saliva of man is, enzyme जो मनुष्य की लार में मौजूद होता है, ठीक है, मनुष्य की लार में मौजूद जो एंजाइम होता है उसे क्या कहते हैं? पेप्सिन है, रेनिन है, एमाइलेज है या फिर ट्रिप्सिन है। तो बताइए सही विकल्प क्या हुआ एंजाइम जो कि मनुष्य की लार में मौजूद होता है। तो सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा जी यहाँ पर वो रहेगा एमाइलेज। एमाइलेज यहाँ पर सही आंसर रहेगा, ठीक है, एमाइलेज यहाँ पर सही आंसर रहेगा। समझ गए? Estrogen and progesterone control the stimulate the growth of. Estrogen और प्रोजेस्ट्रॉन किसके विकास नियंत्रित करता है? Pituitary gland, thyroid gland, mammary gland या फिर सुप्रेनल ग्लैंड। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन किसके विकास नियंत्रित करता है? सही आंसर है मेमोरी ग्लैंड। क्या रहेगा? मेमोरी ग्लैंड यानी कि स्तन ग्रंथि। सही विकल्प रहेगा C option, mammary gland. Next question पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि the membrane covering the lungs is a, फेफड़ों को कवर करने वाली जो एक झिल्ली होती है उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन है प्लूरा है, पेरिकॉर्डियम है, पेरिटोनियम है, मेसोथेलियम है। तो बताइए सही विकल्प क्या रहेगा? फेफड़े को कवर करने वाली एक झिल्ली होती है, उसका नाम क्या है? उसको कहा जाता है प्लूरा। एक महीन झिल्ली होती है, एक ट्रांसपेरेंट झिल्ली होती है जो फेफड़े को कवर करने का काम करती है, उसको बोलते हैं हम प्लूरा।
An adult human normally has, एक वयस्क मानव के पास सामान्य रूप से कितने मोलर टीथ होते हैं? मोलर टीथ पूछें, दाढ़ दांत, ठीक है, दाढ़ दांत कितने होते हैं? छह होते हैं, आठ होते हैं, दस होते हैं या फिर बारह होते हैं। तो बताइए सही विकल्प क्या रहेगा, सही आंसर क्या रहेगा इस क्वेश्चन का? तो सही आंसर रहेगा बारह। बारह बारह मोलर टीथ होते हैं, ठीक है, छह ऊपर की तरफ होते हैं, छह नीचे की तरफ, तीन एक साइड में ऊपर, तीन एक साइड में नीचे, और तीन एक साइड में ऊपर, तीन एक साइड में नीचे, ठीक है, तो ऊपर छह और नीचे छह, दाएं बाएं छह, तीन तीन, और नीचे भी दाएं बाएं तीन तीन। Plant get water through the roots because of, पौधों को किसकी वजह से जड़ों के माध्यम से पानी मिलता है? इलास्टिसिटी, कैपिलरिटी, विस्कोसिटी या फिर फोटोसिंथेसिस। क्या सही विकल्प रहेगा इस क्वेश्चन का? पौधों को किसकी वजह से जड़ों के माध्यम से पानी मिलता है? तो सही आंसर है कैपिलरिटी। पौधों में एक गुण होता है कैपिलरिटी, पानी को ऊपर की तरफ ले जाने का काम करते हैं, ठीक है। Which of the following cell secrete insulin, निम्नलिखित कोशिकाओं में से कौन सी कोशिका इंसुलिन को स्रावित करने का काम करते हैं? Alpha cells, delta cells, nerve cells या फिर बीटा सेल्स। इंसुलिन का स्रावण करने का काम करती है बीटा सेल्स, ठीक है, बीटा सेल्स, बीटा कोशिकाएं इसको स्रावित करती हैं। फर्दर प्रोसेस कहाँ होता है? पेनक्रियाज में होता है। कहाँ पर होता है? पेनक्रियाज में होता है, ठीक है। और इंसुलिन की कमी से बीमारी हो जाती है जी डायबिटीज, जिसको हम मधुमेह बोलते हैं, शुगर बोलते हैं, डायबिटीज। इंसुलिन में कौन से धातु पाई जाती है? तो जिंक, जस्ता पाया जाता है। ये सारी चीजें याद रखें, ठीक है। तो बीटा सेल्स प्रोड्यूस सीक्रेट करने का काम करती है पेनक्रियाज में इंसुलिन को। इंसुलिन क्या है? एक हार्मोन हो गया, ठीक है, और क्या करता है वो, आ, उसमें जिंक पाया जाता है, उसकी कमी से डायबिटीज हो जाता है, मधुमेह की बीमारी हो जाती है, ठीक है। When the left ventricle in the human heart contracts, the blood moves to the, जब मानव हृदय में बायां वेंट्रिकल सुकड़ता है तो रक्त किस ओर चलता है? मस्तिष्क की तरफ, पल्मोनरी आर्टरी की तरफ, एरोटा की तरफ या फिर लंग्स की तरफ, किस तरफ चलता है? तो सही विकल्प रहेगा इस क्वेश्चन का, वो रहेगा एरोटा, बड़ी ध्वनि, ठीक है, बड़ी धमनी जिसको महाधमनी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? महाधमनी भी इसको बोला जाता है। दस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, अभी तीस क्वेश्चन बाकी हैं, जुड़े रहे मेरे साथ इस क्लास के साथ। चलिए, which is used as laughing gases, जो हंसने वाली गैस के रूप में प्रयोग किया जाता है, nitrous oxide, nitrogen dioxide, nitrogen trioxide या फिर नाइट्रोजन टेट्रा ऑक्साइड, हंसने वाली गैस के रूप में।
इसको एनेस्थेटिक गैस के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है, तो वो होगी हमारी नाइट्रस ऑक्साइड। पहला विकल्प बिल्कुल ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन। फॉर्मूला रहेगा एन टू ओ, ठीक है। एनेस्थेटिक गैस के रूप में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है, हंसने वाले गैस के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है नाइट्रस ऑक्साइड। आगे बढ़ते हैं, सवाल यह है कि व्हाट इज नीला थोथा? नीला थोथा क्या है? कॉपर सल्फेट, केमिकल नेम क्या है मतलब इसका? कॉपर सल्फेट है, कैल्शियम सल्फेट है, आयरन सल्फेट है या फिर सोडियम सल्फेट है। चार विकल्प आपको दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन करके आपको बताना है। व्हाट इज नीला थोथा? नीला थोथा क्या है तो बताएं। तो सही आंसर यहां पर रहेगा बच्चों, वो रहेगा कॉपर सल्फेट, ठीक है। कॉपर सल्फेट जो कि केमिकल नेम है नीला थोथा का, ठीक है। अगर इसके बात की जाए इसके फार्मूला की, तो फार्मूला क्या रहेगा इसका? फार्मूला रहता है C O S O four five H two O, ये भी याद रखें, C O S O four five H two, नीला तोता यानी कि कॉपर सल्फेट का केमिकल फार्मूला, ठीक है, याद रखेंगे। पूछा जा सकता है, केमिकल नेम भी पूछा जा सकता है, केमिकल फार्मूला भी पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। लाइक एंड शेयर बच्चों जरूर होते रहने चाहिए। लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दें, शेयर नहीं किया है शेयर कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Which is the fundamental element of all organic compound? सभी कार्बनिक यौगिकों का मूल तत्व क्या है? नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन है या फिर ब्रिमस्टोन है। मूल तत्व पूछा है, फंडामेंटल एलिमेंट सभी कार्बनिक यौगिकों का, तो क्या होगा? कार्बन। हर जगह व्याप्त है, हर जगह मौजूद क्या है? Carbon, fundamental element. Which acid is found in vinegar? सिरके में कौन सा एसिड पाया जाता है? Lactic acid, citric acid, malic acid, acetic acid. बताएं सिरके में कौन सा एसिड पाया जाता है? सिरके में कौन सा एसिड पाया जाता है? कौन सा एसिड होता है बताइए जल्दी से। तो राइट आंसर रहेगा acetic acid, C H three C O O H, acetic acid पाया जाता है सिरके में। अगर हम बात करें लैक्टिक एसिड की तो वो किसमें मिलता है? कर्ड, दही में मिलता है, दही में मिलता है, ठीक है। सिट्रिक एसिड ये होता है लेमन में, नींबू में पाया जाता है, खट्टे फलों में पाया जाता है, नींबू है, ठीक है, आंवला है, ठीक है, इस तरह की चीज़। मैलिक एसिड पाया जाता है जी एप्पल में, एप्पल में, सेब में पाया जाता है मैलिक एसिड, समझ रहे हैं। हमें पूछा जा रहा है सिरके में, तो एसिटिक एसिड राइट आंसर रहेगा, C S three C O H. आगे बढ़ते हैं। The avoid knocking of the engine of a car, which one of the following is used as an anti knocking agent. एक कार के इंजन की नॉकिंग से बचने के लिए निम्नलिखित में से कौन से एक एंटी नॉकिंग एजेंट के रूप में उपयोग किया जाता है? Ethyl alcohol, butane, lead tetraethyl या फिर व्हाइट पेट्रोल। बताइए सही विकल्प क्या रहेगा? एक कार के इंजन की नॉकिंग से बचने के लिए निम्न में से कौन से एक एंटी नॉकिंग एजेंट का इस्तेमाल किया जाता है?
तो राइट आंसर रहेगा सी, लेड टेट्राएथाइल या टेट्राएथाइल लेड, एक ही बात है, कुछ भी बोला जा सकता है इसको। जो इंजन में एक आवाज़ आती है खट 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 की, तो उस आवाज़ को ख़त्म करने के लिए इसमें एक एंटी नॉकिंग एजेंट मिलाया जाता है जिसको हम लेड टेट्राएथाइल बोलते हैं। Which of the following is mainly used for the production of aluminium? निम्नलिखित में से कौन सा एल्यूमिनियम के उत्पादन के लिए मुख्य रूप से प्रयोग किया जाता है? हेमेटाइट, लिग्नाइट, बॉक्साइट या फिर मैग्नेटाइट। तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका? बॉक्साइट। ठीक है, बॉक्साइट बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, जो कि एल्यूमिनियम का एक और है। ठीक है, aluminium oxide, hydrated aluminium oxide जो होगा। ठीक है, तो bauxite is an ore of aluminium. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा आपका। Solder used in soldering metal pieces consist of an alloy of. Solder करने वाली धातु में सोल्डर धातु किस मिश्रित धातु की होती है? Tin and zinc, tin and lead, tin zinc and copper, tin lead and zinc. Solder होता है ना, जो कि रेडियो ट्रांजिस्टर में जो तारों को जोड़ने के लिए, टाँका लगाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, सोल्डरिंग करने का काम करते हैं, उसको कहते हैं सोल्डर। तो उसमें कौन सी जो पतला तार होता है सिल्वरी कलर का, तो वो जो पतला तार होता है उसमें कौन कौन सी धातु होती है? तो वो होती है B option, tin and lead. ठीक है, इसमें लेड और टिन, टिन और लेड होता है, और इसका भी एक परसेंटेज होता है जो इसको लो मेल्टिंग पॉइंट का बनाता है, हीट से सेंसिटिव इसको बनाता है। तो इसमें टिन जो होता है, टिन तो होता है यहाँ पर बत्तीस परसेंट, ठीक है, थर्टी टू परसेंट तो टिन रहेगा बच्चों, और लेड रहेगा यहाँ पर सिक्सटी एट परसेंट, ठीक है, ये लेड। तो ये जो कॉम्बिनेशन है, ये जो कॉम्बिनेशन है ये इसको लो मेल्टिंग पॉइंट का बनाता है, ठीक है, ताकि वो सोल्डरिंग आसानी से कर सके। चलिए ध्यान रखना इसको। Which of the following do not consist carbon, इनमें से किसमें कार्बन नहीं होता है? हीरा हमारे पास है, डायमंड, ग्रेफाइट हमारे पास है, कोल हमारे पास है, कोयला, और नन ऑफ दीज। तो कार्बन फंडामेंटल एलिमेंट और इन तीनों में पाया जाएगा, बिल्कुल पाया जाएगा। तो आंसर क्या रहेगा? डी ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है, इनमें से कोई नहीं, यानी कि हर जगह मिलेगा, इन तीनों में मिलेगा। सवाल ये है कि which one of the following fuels causes minimum air pollution, इनमें से कौन सा ईंधन न्यूनतम वायु प्रदूषण फैलाता है? मिट्टी का तेल, हाइड्रोजन, कोयला या फिर डीजल।
तो राइट आंसर रहेगा हाइड्रोजन। ठीक है, हाइड्रोजन पानी से टूटकर हाइड्रोजन बनता है और एक ईंधन के रूप में उसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, सबसे कम पॉल्यूशन फैलाता है, फ्यूचर फ्यूल के नाम से इसको जाना जाता है, भविष्य का ईंधन। ठीक है, इसको भी याद रखें, भविष्य का ईंधन, सवाल पूछा जाता है भविष्य का ईंधन कौन सा है, तो वो हाइड्रोजन रहेगा। ठीक है, ये भी याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और सवाल ये है कि which gas is used in the purification of drinking water, पीने के पानी के शुद्धिकरण में किस गैस का उपयोग किया जाता है? हीलियम, क्लोरीन, फ्लोरीन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। तो सही विकल्प रहेगा इसका, सही विकल्प रहेगा यहाँ पर वो रहेगा क्लोरीन। ठीक है, क्लोरीन का ही इस्तेमाल करते हैं पानी के शुद्धिकरण में, पानी को शुद्ध करने के लिए। तो बच्चों यहाँ पर अभी हमारे 20 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, आधी क्लास आपकी हो गई है, अभी 20 क्वेश्चन बाकी हैं क्योंकि 40 क्वेश्चन हम कराते हैं। जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक कर दें, जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया है शेयर कर दें। जैसा कि मैंने बोला है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ही हमें मोटिवेशन मिलेगा, हमारा मनोबल बढ़ेगा, और जब आप ज़्यादा बच्चे हमें दिखाई देंगे क्लास के साथ जुड़ रहे हैं तो हम क्लासेस को कंटिन्यू जारी रखेंगे, वरना कंटिन्यू करना थोड़ा सा हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा अगर बच्चे क्लासेस नहीं देखेंगे तो हमें लगेगा कि आपको इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, यानी कि बच्चे इसके साथ नहीं जुड़ पा रहे हैं। ठीक है, तो चलते हैं आगे 21 नंबर क्वेश्चन पर। In atom neutron was discovered by, परमाणु में न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी? जे जे थॉम्सन, चैडविक, रदरफोर्ड या फिर न्यूटन। न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन की खोज की गई थी, बी ऑप्शन रहेगा चैडविक के द्वारा। बिल्कुल चैडविक के द्वारा ही न्यूट्रॉन की खोज की गई थी और 1932 में ये खोज की गई थी, याद रखेंगे। Change of water in the into the vapour is called, पानी के वाष्प में परिवर्तन को क्या कहा जाता है? नेचुरल, फिजिकल, फिजिकल भौतिक रहेगा, केमिकल रासायनिक, बायोलॉजिकल जैविक। ठीक है, तो पानी के वाष्प में परिवर्तन को कहा जाता है, पानी के वाष्प में परिवर्तन को कहा जाता है बच्चों, क्या कहा जाता है? तो वो होता है फिजिकल चेंज। ठीक है, भौतिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन के कारण ही पानी वाष्प में परिवर्तित हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, which one of the following is the hardest metal, इनमें से कौन सी सबसे कठोर धातु है? गोल्ड है, आयरन है, प्लेटिनम है, सिल्वर है। सबसे कठोर धातु, सबसे कठोर पदार्थ हम पढ़ते हैं हीरा, यहां पर धातु पूछी जा रही है, तो कौन सी रहेगी वो? वो है आपकी प्लेटिनम। ठीक है, प्लेटिनम राइट आंसर रहेगा।
These days, yellow lamps are frequently used as street light, which, uh, one of the following us used in these lamps. इन दिनों पीले लैंप अक्सर सड़क के प्रकाश के रूप में उपयोग किया जाता है। इनमें से कौन सा इन दीपक में इस्तेमाल किया जाता है? सोडियम है, नियोन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है। बताइए सही आंसर क्या रहेगा? तो उसका सही विकल्प रहेगा, सही आंसर रहेगा और वो रहेगा सोडियम। ठीक है, तो सोडियम लैंप, एक पीले वाले लैंप होते हैं उसमें सोडियम होता है, और एक व्हाइट एम्बिएंट लाइट होती है उसमें मरकरी वेपर होता है। ठीक है, एक मरकरी व्हाइट वाला और येलो वाला पीले वाला हो गया सोडियम, ये भी याद रखेंगे आप। In which of the following industries is mica used as a raw material? निम्नलिखित उद्योगों में से किसमें एक अभ्रक एक कच्चे माल के रूप में उपयोग किया जाता है? आयरन एंड स्टील है, टॉयज हैं, ग्लास एंड पॉटरी है, इलेक्ट्रिकल है। तो कौन सा ऐसा उद्योग है कच्चे माल के रूप में जहां पर हम माइका यानी कि अभ्रक का इस्तेमाल करते हैं? तो रहेगा सही आंसर आपका क्या रहेगा? इलेक्ट्रिकल। ठीक है, विद्युत के क्षेत्र में किया जाता है, इलेक्ट्रिकल के क्षेत्र में किया जाता है माइका का इस्तेमाल कच्चे माल के रूप में। आगे बढ़ते हैं। The strongest force in nature is, प्रकृति में सबसे मजबूत बल कौन सा है, सबसे मजबूत फोर्स कौन सा है, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स कौन सा है? इलेक्ट्रिकल फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, न्यूक्लियर फोर्स है या फिर मैग्नेटिक फोर्स है। तो बिल्कुल सही आंसर है आपका, बिल्कुल सही यहां पर रहेगा न्यूक्लियर फोर्स। तो जो कि परमाणु बल होगा ना, वो सबसे ज्यादा मजबूत फोर्स होगा, चाहे उसके मुकाबले इलेक्ट्रिक फोर्स से कंपेयर किया जाए, चाहे ग्रेविटेशनल फोर्स से कंपेयर किया जाए, चाहे मैग्नेटिक फोर्स से यहाँ पर कंपेयर किया जाए, तो सबसे ज़्यादा जो मजबूत है वो न्यूक्लियर फोर्स है। ठीक है, क्योंकि ये बाइंडिंग करता है प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन्स के, ठीक है, और इसी वजह से ज़्यादा मजबूती इसको मिलती है। In nuclear reactor heavy water is used as, परमाणु रिएक्टर में भारी पानी किसके रूप में उपयोग किया जाता है? Coolant, fuel, moderator, atomic smasher. In nuclear reactor heavy water is used as, तो किस लिए इस्तेमाल करते हैं भारी पानी को? तो मेन भूमिका क्या रहती है उसकी? मॉडरेटर, ठीक है, मध्यस्थ की भूमिका निभाता है। भाई पानी है, कूलिंग तो करेगा ही करेगा, लेकिन मेन वर्क उसका कूलिंग करना नहीं है। कूलिंग करने के लिए आप कोई भी नॉर्मल वाटर भी यूज कर सकते हैं, बट मेन वर्क क्या है? मॉडरेटर की भूमिका निभाता है परमाणु रिएक्टर में। ठीक है, समझ रहे हैं ना? Heavy water is basically used as a moderator in nuclear reactor is to slow down the neutrons so that they are captured and become effective to bring out the fusion reaction. समझ आया? तो उसको स्लो डाउन करने का काम करता है न्यूट्रॉन्स को, तो उनके बीच में आ, क्या करता है, एक मॉडरेटर की भूमिका को निभाने का काम करता है।
Electric current in a metal wire is due to the flow of, एक धातु के तार में इलेक्ट्रिक करंट किसके प्रवाह के कारण होता है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, आयंस या फिर होल्स। तो बिल्कुल सही विकल्प है, बिल्कुल सही आंसर है इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल राइट आंसर आ गया जी ए ऑप्शन। ठीक है, इलेक्ट्रॉन बिल्कुल सही आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं तेजी से, बहुत जल्दी से। The nature of fuse wire is, जो फ्यूज का जो तार होता है उसकी प्रकृति कैसी है? Low melting point, high melting point, high conductivity, none of these. कम गलनांक बिंदु, उच्च गलनांक बिंदु, उच्च चालकता या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या रहेगा? लो मेल्टिंग पॉइंट। ठीक है, लो मेल्टिंग पॉइंट, कम गलनांक बिंदु, ठीक है, यानी कि कम टेम्परेचर पर ही मेल्ट हो जाता है। तो फ्यूज तार की प्रकृति कुछ ऐसी होती है। हाई रेजिस्टेंस उसमें होना चाहिए, रेजिस्टेंस उसमें हाई होना चाहिए। चलिए, ए ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर क्या करता है? Convert DC to AC, use to decrease और increase AC voltage, convert AC voltage to DC voltage, convert electrical energy into mechanical energy. तो क्या करता है ये? बी ऑप्शन, एसी वोल्टेज में कमी या वृद्धि करने का लिए इसको उपयोग किया जाता है, ट्रांसफार्मर का जो मेन यूज है। ठीक है, यहाँ पर हमारे तीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। क्वेश्चन ये है कि long radio waves are reflected by which of the following layer of earth surface. निम्न परतों में से सबसे लंबी रेडियो तरंगे पृथ्वी की किस सतह पर दिखाई देती हैं? कौन सी सतह है? ट्रोपोस्फेयर है, आयनोस्फीयर है, ट्रोपोपोज है या फिर स्ट्रेटोस्फीयर है? सही विकल्प रहेगा इसका आयनोस्फीयर। क्या आंसर रहेगा? बी ऑप्शन आयनोस्फीयर, बिल्कुल सही आंसर रहेगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा ionosphere. Wireless communication is reflected back to the earth surface by the, wireless संचार पृथ्वी की सतह पर वापस किसके द्वारा परिलक्षित होता है? ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, आयनोस्फीयर या फिर एक्सोस्फीयर। तो बिल्कुल बताएँ सही विकल्प क्या होगा। तो इसका भी आंसर बिल्कुल वही रहेगा, वायरलेस संचार की बात की जाए तो भी आंसर क्या है? आ, आंसर क्या रहेगा? आयनोस्फीयर। ठीक है, सी ऑप्शन। ठीक है, चाहे रेडियो तरंगे हैं चाहे वायरलेस कम्युनिकेशन है, तो आयनोस्फीयर राइट आंसर।
With the rise of temperature the speed of the sound in a gas, तापमान के बढ़ने के साथ गैस में ध्वनि की गति में क्या परिवर्तन आता है? इंक्रीज होती है, डिक्रीज होती है, रिमेन द सेम या फिर नन ऑफ दीज। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा तो गैस में क्या होगा? ध्वनि की गति, स्पीड में क्या होगा? उसकी स्पीड में क्या आएगा? परिवर्तन आएगा। तो क्या परिवर्तन आएगा? उसकी स्पीड बढ़ जाएगी, ठीक है। क्या होती है वो? इंक्रीज होती है, ठीक है, इंक्रीज होने लगती है। Molecules at higher temperature have more energy, thus they can vibrate faster. Since the molecules vibrate faster, sound waves can travel more quickly. The speed of sound in room temperature air is 346 meter per second. मतलब रूम टेम्परेचर पर कितनी है? 346 मीटर पर सेकेंड। और वैसे नॉर्मली कितनी होती है? 332, 330 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो रूम टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा होता है इसलिए बढ़ गई यहाँ पर speed. Which waves can not be transmitted through vacuum? Vacuum के माध्यम से कौन सी तरंगों को प्रेषित नहीं किया जा सकता? लाइट है, हीट है, साउंड है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है। बताइए सही विकल्प क्या रहेगा? 34 नंबर क्वेश्चन चल रहा है हमारा। तो बिल्कुल सही आंसर रहेगा भाई, ध्वनि तरंगे साउंड वेव को चलने के लिए कोई ना कोई मीडियम, कोई ना कोई माध्यम की जरूरत होती है। तो अगर वैक्यूम होगा तो वैक्यूम में ये ट्रांसमिटेड नहीं कर पाएंगे, आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो ध्वनि तरंगे साउंड वेव हमारा राइट आंसर यहां पर होगा इस क्वेश्चन का। आगे बढ़ते हैं, कॉस्मिक रेज, ब्रह्मांडीय किरणें कैसी हैं? और चार्ज पार्टिकल हैं और अनचार्ज पार्टिकल हैं। Can be charge as well as well as uncharged, आवेशित भी किया जा सकता है या अनावेशित भी किया जा सकता है, या फिर नन ऑफ दीज, यानी कि इनमें से कोई नहीं। कॉस्मिक रेज के बारे में पूछा जा रहा है, ब्रह्मांडीय किरणों के बारे में पूछा जा रहा है। तो बताइए कि सही विकल्प क्या रहेगा आपका। तो बिल्कुल यहाँ पर बच्चों ने आंसर दिया है, बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। और चार्ज पार्टिकल आवेशित कण है, ठीक है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which can be following statement is not true about cosmic rays. ब्रह्मांडीय किरणों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, have very short wavelength, they are made of highly energetic charge particle या ओरिजिनेट फ्रॉम द सन, सूर्य होगा। तो बताएं सही विकल्प क्या रहेगा? तो राइट आंसर रहेगा कि क्या है ये, ये विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है, ठीक है, ये विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है। ये क्या है? ब्रह्मांडीय किरणें के बारे में पूछा जा रहा है, तो क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है। ये चार्ज पार्टिकल तो हैं, ठीक है, चार्ज पार्टिकल है, लेकिन विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है, ठीक है।
What is the distance between two successive crest और सक्सेसिव थ्रोट्स कॉल्ड? दो लगातार शीर्ष या लगातार गर्त के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? एम्पलीट्यूड, वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी या इनमें से कोई नहीं? क्या बोला जाएगा उसको? उसको बोला जाएगा वेवलेंथ। ठीक है, वेवलेंथ बोला जाता है, तरंग दैर्ध्य उसको बोला जाता है। ठीक है, तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ, दो लगातार शीर्ष लगातार गर्त के बीच की दूरी को। आगे बढ़ते हैं। Which one of the following use for determining the structure of crystal? Crystal की संरचना का निर्धारण करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? Gamma rays, X rays, UV rays, visible light. Crystal की संरचना का अध्ययन करने के लिए तो राइट आंसर बताइए क्या सही आंसर रहेगा? तो सही आंसर है इसका एक्स रेज। ठीक है, एक्स किरणें, एक्स किरणें बिल्कुल सही विकल्प रहेगा। ठीक है, जो कि क्रिस्टलोग्राफी में इस्तेमाल किया जाता है। Radar which detect the presence of an enemy aircraft use. एक रडार जो दुश्मन के विमान की उपस्थिति का पता लगाता है उसमें कौन सी वेव्स होती हैं? लाइट वेव्स हैं, रेडियो वेव्स हैं, साउंड वेव्स हैं या फिर अल्ट्रासाउंड वेव्स हैं? रडार के अंदर कौन सी वेव्स होती हैं तो बताइए। तो बिल्कुल बच्चों ने सही आंसर दिया, रेडियो वेव्स। ठीक है, रेडियो वेव्स रहती हैं। Radar and object detecting detection system which use radio waves to determine the range, angle और velocity of objects. It is used to detect the location of aircraft, ships, spacecraft, motor vehicle, etc. तो उन सभी की आ, इसको लोकेशन को ट्रेस करने का काम करता है रडार। आगे बढ़ते हैं। When there is depletion of ozone in the stratosphere, the wavelength of radiation striking the earth surface will be. जब समताप मंडल में ओजोन की कमी हो जाती है तो पृथ्वी की सतह पर हमला करने वाले विकिरण की तरंग दैर्ध्य कितनी होगी? Ten to the power minus ten metre, ten to the power minus seven metre, ten to the power minus two metre, hundred metre. तो क्या राइट आंसर रहेगा? राइट आंसर रहेगा इसका ten to the power minus seven metre, B option. ठीक है, चलिए तो तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से क्लास की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। अच्छी बात यह है कि यहाँ जो क्वेश्चंस होंगे वो बाइलिंगुअल रहेंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषा में आपको क्वेश्चन कराकर हम चल रहे हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, Penicillin is extracted from, penicillin किससे निकाला जाता है? जिन बच्चों को क्वेश्चंस के आंसर पता हैं तो वो आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताकर चलें, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताएं और लास्ट में फिर चेक भी कर सकते हैं कि उन्होंने कितने क्वेश्चंस के राइट आंसर दिए हैं। तो यहाँ पर आप अपनी नॉलेज को एक बार चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। जिन बच्चों की तैयारी अच्छी है वो अपनी नॉलेज को चेक कर सकते हैं और जिन बच्चों की तैयारी नहीं अच्छी है तो वो अपनी नॉलेज को यहाँ पर गेन कर सकते हैं इस क्लास के जरिए। तो हमारे पास सवाल आया कि पेनिसिलिन किससे निकाला जाता है, तो उसका राइट आंसर है आपके पास फंगस। पेनिसिलिन जो निकाला जाता है फंगस से निकाला जाता है। अब सवाल ये भी बन सकता है कि पेनिसिलिन की खोज किसने की थी, तो आपको याद रखना है अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा, फ्लेमिंग के द्वारा पेनिसिलिन की खोज की गई थी। कब की गई थी? 1928-29, ठीक है। कहीं बुक में 1928 मिल जाएगा, कहीं उनतीस, 1929, तो दोनों ही आपको याद रखना है। पहला एंटीबायोटिक यही था, ठीक है, एंटीबायोटिक। तो पूछा जाए सवाल कि पहला एंटीबायोटिक कौन सा है, तो वो भी आपको याद रखना है, वो है आपका पेनिसिलिन। क्लियर हो गया ना? चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि which is the effect of antigen in an ill person. एक रोगी, रोगी में प्रतिजैविक का क्या प्रभाव होता है, तो क्या राइट आंसर रहेगा बताइए जल्दी से। चलिए तो इसका राइट आंसर मैं बता देता हूं। राइट आंसर है it increase the production of antibiotics, वह प्रतिरक्षी के उत्पादन को बढ़ाने का काम करता है, ठीक है। एंड जो प्रतिजैविक होता है, ठीक है, प्रतिजैविक क्या होता है? एंटीजन होता है। एंटीजन का इफेक्ट क्या होता है पर्सन पर, जो कि एंटीबायोटिक्स के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने का काम करता है। समझ रहे हैं ना? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। सवाल ये है कि which among the following helps in circulation of blood. रक्त के स्कंदन, स्कंदन नहीं होगा, ये संचरण होगा। सर्कुलेशन बोला है तो संचरण होगा, ठीक है, इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना। संचरण में कौन सहायता करता है, हिंदी इंग्लिश में थोड़ा सा स्कंदन को बोलते हैं कोगुलेशन, ठीक है। तो मैं दोनों चीजें क्लियर कर देता हूं कि कोगुलेशन और सर्कुलेशन में क्या फर्क है। तो ब्लड के सर्कुलेशन की बात की जा रही है तो ब्लड का जो सर्कुलेशन होगा उसका राइट आंसर आएगा लिम्फोसाइट। क्या राइट आंसर आएगा? लिम्फोसाइट, जो कि ब्लड के सर्कुलेशन में हेल्प करता है, संचरण में सहायता करता है। बट अगर कोगुलेशन होता है, स्कंदन होता, तो बच्चों इसका राइट आंसर क्या लगाएंगे आप? ब्लड प्लेटलेट्स राइट आंसर लगाकर चलेंगे। तो दोनों में फर्क है, स्कंदन में, संचरण में, सर्कुलेशन में और कोगुलेशन में। क्लियर? तो इस पॉइंट को थोड़ा सा ध्यान में रखें। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
Which among the following is large spectrum antibiotic, निम्नलिखित में से कौन विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें भी सवाल आपको कभी एंटीबायोटिक पूछ लेगा, कभी आपसे ड्रग पूछ लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल हम एंटीबायोटिक की बात कर रहे हैं, एंटीबायोटिक बता देंगे, पैरासीटामोल, पेनिसिलिन, एम्पिसिलिन या फिर क्लोरोफेनिकॉल। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर हमारा एम्पिसिलिन, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला एंटीबायोटिक वो रहेगा आपका एम्पिसिलिन। अगर सवाल ड्रग का होता, अगर यहाँ पर ड्रग्स ही पूछा जाता कि सबसे लार्ज स्पेक्ट्रम ड्रग्स कौन सा है, तो वो याद रखेंगे, वो रहेगा आपका क्लोरोफेनिकॉल, ठीक है। दोनों ही सवाल आपको पता होने चाहिए, दोनों ही सवाल इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। एम्पिसिलिन एंटीबायोटिक है, लार्ज स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक, और क्लोरोफिल हो जाता है लार्ज स्पेक्ट्रम ड्रग, ठीक है। क्लियर हो गया ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। Angora wool is extracted extracted from, निम्नलिखित में से किससे अंगोरा ऊन निकाली जाती है? रैबिट, शीप, फॉक्स, गॉट, ठीक है, खरगोश, भेड़, लोमड़ी, बकरी। तो किससे निकाली जाती है अंगोरा ऊन? तो बताएं राइट आंसर। तो चलिए मैं क्लियर कर देता हूं, यहाँ पर जो इसका सही आंसर रहेगा वो रहेगा रैबिट। एक प्रकार का अंगोरा प्रजाति का खरगोश होता है, ठीक है, अंगोरा प्रजाति का एक खरगोश होता है और उसी से ही अंगोरा वूल यानी कि अंगोरा ऊन निकाली जाती है। फटाफट से चलते हैं अगले सवाल में। Which of the following disease affect women easily than that of man. महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी होने की प्रवृत्ति अधिक होती है, है ना, कौन सी बीमारी होने की प्रवृत्ति अधिक होती है? तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं यहाँ पर, हार्ट अटैक है, हेपेटाइटिस है, जॉइंट आर्थराइटिस है या फिर आर्थराइटिस है, ठीक है। तो यहाँ पर सही विकल्प क्या रहेगा इसका? इसका सही विकल्प रहेगा इसमें वो रहेगा आपका आर्थराइटिस, ठीक है। आर्थराइटिस यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। आर्थराइटिस जो कि गठिया बाय का दर्द बोला जाता है ना, तो वो सबसे ज़्यादा प्रभावित किसको करती है? महिला को। लेकिन अगर यहाँ पर सवाल ये होता कि महिलाएं में पुरुषों की अपेक्षा कौन सी बीमारी होने की प्रवृत्ति अधिक होती है, ये तो ये हो गया कि किस बीमारी में महिलाओं की मृत्यु पुरुषों की अपेक्षा ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर आप फिर हार्ट अटैक आंसर लगाकर चलेंगे, हृदयघात। कब? जहाँ पर महिलाओं की मृत्यु पुरुषों की अपेक्षा अधिक होती है, तो कौन सी बीमारी है, तो वो यहाँ पर हार्ट अटैक राइट आंसर रहेगा। तो इस क्वेश्चन को लेकर भी स्टूडेंट्स के माइंड में काफ़ी सारे कंफ्यूजन रहते हैं, तो मुझे लगता है कि अब आपका ये कंफ्यूजन भी दूर हो गया होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगले क्वेश्चन है कि pituitary gland is located in, Piyush ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है? पीयूष ग्रंथि का आंसर बताना है कि पीयूष ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है। साथ ही पीयूष ग्रंथि का पॉपुलर नेम क्या है, किस नाम से इसको जाना जाता है, पॉपुलर नेम जो है इसका, ठीक है, वो क्या है पॉपुलर नेम। तो पीयूष ग्रंथि पाई जाती है मस्तिष्क में, बिल्कुल ब्रेन में पाई जाती है पीयूष ग्रंथि।
पिट्यूटरी ग्लैंड जिसको हम क्या कहते हैं बच्चों, उसको बोला जाता है मास्टर ग्लैंड, ठीक है, मास्टर ग्लैंड। आप आंसर बताते चले, मैं थोड़ा कमेंट पे ध्यान नहीं दे रहा हूँ, बट आप आंसर अपने साइड से बताते चले, ठीक है, क्योंकि क्लास बहुत फटाफट जल्दी जल्दी लेनी है कि एक एक बच्चे के अगर कमेंट पढ़ूंगा तो देखिए उसमें टाइम ही वेस्ट होगा, उसमें पढ़ने से कोई बेनिफिट तो है नहीं, बट आप अपने आंसर लगाते चलें और खुद से ये चेक करते चलें कि आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और कितने क्वेश्चन राइट किए और कितने क्वेश्चन आपके रॉन्ग हुए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है the cross section of a stem of tree has 50 rings, what is the age of the tree. यदि एक पेड़ है जिसके तनों के अनुप्रस्थ परिच्छेद करने पर 50 घेरे दिखाई देते हैं तो इस पेड़ की आयु कितनी होगी, ठीक है। तो 50 मंथ्स है, 5 इयर्स है, 25 इयर्स है या फिर 50 इयर्स है। तो बताएं क्या विकल्प होगा सही। तो सही विकल्प होगा इसका 50 इयर्स, 50 वर्ष उसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। क्लियर हुआ ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Onion is modified from of, प्याज निम्नलिखित में से किसका विकसित रूप है? प्याज किसका विकसित रूप होता है? राइट आंसर होगा तना, ठीक है, तना, और बिल्कुल तना होता है प्याज। दरअसल तना जो होता है वो तीन तरीके से रूपांतरित होता है, उसमें जो मॉडिफिकेशन होता है वो तीन तरीके से होता है। तीन तरीके कौन कौन से होते हैं? एक होता है अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड मॉडिफिकेशन, जैसे कि जिसमें कौन सा आ गया, आलू आ गया आपका, ठीक है, आलू हो गया, प्याज हो गई, लहसुन हो गया, लहसुन हो गया, ठीक है, अरबी, अरबी होती है ना, अरबी की सब्जी बनती है, एक अरबी होती है, जिमीकंद होता है, ठीक है, केसर होता है, केसर, केसर, हल्दी है, हल्दी है, अदरक है। तो इन सब में क्या होता है, अंडरग्राउंड मॉडिफिकेशन होता है। एक दूसरा मॉडिफिकेशन होता है जिसको हम बोलते हैं सबरियल, सबेरियल मॉडिफिकेशन। ये सबेरियल मॉडिफिकेशन ज़्यादातर किसमें होता है, घास है, जैसे ग्रास है आपकी, बूटी है, ठीक है, ब्रह्म बूटी जिसको बोला जाता है, ब्रह्म बूटी, पुदीना है, पुदीना में भी सबरियल मॉडिफिकेशन होता है। तीसरा मॉडिफिकेशन होता है आपका वाईवी है, जिसको बोलते हैं अरियल मॉडिफिकेशन। ये तो हो गया सबीरियल, एक होता है अरियल मॉडिफिकेशन। तो अरियल मॉडिफिकेशन में जैसे कि ग्रेप्स है आपके, अंगूर हैं, ठीक है, अंगूर में, और नींबू है, नींबू है, बेर है, ठीक है, अनानास है, पाइनएप्पल। तो इन सब में कैसा मॉडिफिकेशन होता है, अरियल मॉडिफिकेशन होता है। तो ये तनों का ही एक रूपांतरण है, मॉडिफिकेशन है। तो प्याज की हम बात करें, प्याज पहले टाइप का होता है अंडरग्राउंड मॉडिफिकेशन, स्टेम यानी कि तना इसका राइट आंसर रहेगा। इतनी जानकारी आपको दे दी है, शायद ही आपने पढ़ी होगी अब से पहले। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Why radiologist do not take direct x-ray Photograph of intestine. Radiologist आंतों का सीधा एक्स किरण फोटोग्राफ सामान्यतः क्यों नहीं लेते? तो चार ऑप्शन आपको दिए हैं, पढ़ लीजिए इसको ध्यान से और दीजिए फिर मुझे राइट आंसर क्या रहेगा। देखिए इसका सही विकल्प होगा third option, X-rays are not able to capture clear picture. X-ray जो होते हैं, एक्सरे किरणें जो होती हैं वो अपना अच्छा प्रतिबिंब बनाए आंतों से बाहर निकल जाती हैं, इसलिए रेडियोलॉजिस्ट जो होते हैं आंतों का सीधे एक्स किरण फोटोग्राफ सामान्यतः नहीं लेते। एक्स किरण की अगर खोज की बात करूं कि इसकी रेज, एक्स रेज की जो खोज की गई थी वो किसने की थी, तो वो की थी बिलहेम, बिलहेम कोनार्ड, बिलहेम कोनार्ड नाम है इनका, बिलहेम कोनार्ड और रूंटगेन, ठीक है, बिनहेन, बिलहेम कोनार्ड रूटगेन इनका नाम है, जिन्होंने एक्स रेज की खोज की थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, dehydration in human body is cause due to the loss of. मानव शरीर में डिहाइड्रेशन निम्न पदार्थों की कमी के कारण होता है। तो कौन से पदार्थों की कमी के कारण होता है, कौन सा पदार्थ है? विटामिन है, लवण है, हार्मोन है या फिर जल यानी कि वाटर है। तो बताएंगे सही राइट आंसर क्या रहेगा। मानव शरीर में हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन का कारण होता है, क्या कारण होता है? तो सही आंसर है इसका वाटर। वाटर की वजह से, पानी की कमी से। उस पानी की कमी को पूरा करने के लिए हम क्या करते हैं, नींबू पानी और नमक मिलाकर पीते हैं। और एक डॉक्टर लोग किसकी सलाह देते हैं, वो होता है आपका ओ आर एस, कहते हैं ना ओ आर एस का घोल पी लीजिए। उस ओ आर एस की फुल फॉर्म क्या है, कोई बताएगा मुझे कमेंट में? ओ आर एस की फुल फॉर्म क्या है बताइए जल्दी से, ओ आर एस की फुल फॉर्म क्या है? चलिए मैं बताता हूं, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, ठीक है, oral rehydration solution right answer रहेगा, जो कि ओ आर एस की फुल फॉर्म है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। In the cause of test tube babies, परखनली शिशु के संबंध में कौन सा तथ्य सही है? अंडे का निषेचन गर्भाशय में होता है, भ्रूण का विकास, पूर्ण विकास परखनली में होता है, भ्रूण को दो महीने बाद गर्भाशय में स्थानांतरित कर दिया जाता है, या फिर अंडे का निषेचन मां के शरीर के बाहर किया जाता है। तो क्या सही विकल्प रहेगा इसका? तो इसका सही विकल्प होगा third option, embryo is placed in uterus after two months, यानी कि भ्रूण को दो महीने बाद गर्भाशय में स्थानांतरित कर दिया जाता है। ठीक है, तो यही इसका सही आंसर रहेगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है the age of tree is determined by its. किसी वृक्ष की आयु का निर्धारण निम्न में से किसके आधार पर किया जाता है? तो वो ग्रोथ है, हाइट है, ग्रोथ रिंग्स है, जनरल अपीयरेंस है। तो राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा इसका क्या? राइट आंसर रहेगा, राइट आंसर रहेगा ग्रोथ रिंग्स। ठीक है, जब पेड़ को उसको काटा जाता है तो बीच बीच में से रिंग्स दिखाई देते हैं ना, उन ग्रोथ रिंग्स से ही पता चलता है कि पेड़ की एज कितनी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है the rare and endangered animal in Silent Valley is. Silent Valley में दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु कौन सा है? मस्क डियर है, टाइगर है, लॉयन टेल्ड मकैक्यू है या फिर राइनोसोरस है। तो बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? चलिए राइट आंसर है थर्ड, लॉयन टेल्ड मकैक्यू, सुअर की पूंछ जैसा मकैक्यू। ठीक है, ये होता है जिसको साइलेंट वैली में दुर्लभ और नष्टप्राय पशु माना जा रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Animal animals do not have enzyme system which enable them to make use of the energy from. जंतु में वह एंजाइम प्रणाली नहीं होती जिसके आधार पर वे किससे ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं। किससे ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं बताइए, किससे ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं? वसा है, वाटर है, प्रोटीन है या फिर कार्बोहाइड्रेट है? बताइए किससे प्राप्त कर सकते हैं? तो राइट आंसर है इसका फैट्स। ठीक है, फैट्स यहाँ पर इसका सही विकल्प रहेगा। ठीक है, यानी कि जंतु में एंजाइम प्रणाली होती ही नहीं जिसके कारण, जिससे, जिसके आधार पर वे फैट्स यानी कि वसा से, वसा से प्राप्त कर सकते हैं एनर्जी। समझ रहे हैं ना मेरी बात को? चलिए आगे बढ़ें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, a clone is a colony of. Clone की कॉलोनी क्या है? क्लोन की कॉलोनी क्या है बताइए। सेल्स हैविंग डिफरेंट शेप्स, भिन्न भिन्न आकार वाली कोशिकाएं। सेल्स हैविंग सिमिलर शेप्स, एक सामान्य आकार की कोशिकाएं। Cells having similar genetic constitution, एक सामान्य आनुवंशिक संगठन वाली कोशिकाएं। या cells having different genetic constitutions, विभिन्न विभिन्न आनुवंशिक संगठन वाली कोशिकाएं। तो राइट आंसर रहेगा इसका, राइट आंसर रहेगा थर्ड ऑप्शन। ठीक है, थर्ड ऑप्शन क्या रहेगा? Cells having similar genetic constitution, एक समान आनुवंशिक संगठन वाली कोशिकाओं को हम क्लोन की कॉलोनी बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। The disease caused by asbestos is. Asbestos द्वारा फैलने वाला रोग कौन सा होता है? एस्बेस्टस के द्वारा कौन सी बीमारी होती है? एफिसीमा, पैरालिसिस, डायरिया, ठीक है, डायरिया या फिर होता है डिसेंट्री। बताइए कौन सी बीमारी होती है? तो इसका सही विकल्प होगा एफिसीमा, जिसको बोलते हैं वात स्फीति, ठीक है। वायु से संबंधित रोग है, वायु से संबंधित रोग है, जो कि बीमारी आमतौर पर कहाँ होती है? जो अभ्रक, अभ्रक यानी कि एस्बेस्टस एब्रस अभ्रक युक्त उत्पादों के अत्यधिक उपयोग उसमें काम करने के फलस्वरूप होती है। In the eye colour vision is affected by the presence of, आंख में वर्ण दर्शन कलर विजन निम्नलिखित में से किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? ठीक है, तो क्या है? कोराइड कोट, स्क्लेरोटिक कोट जिसको दृढ़ पटली कोट बोलते हैं, रॉड्स यानी कि शलाका या फिर कोन्स यानी कि शंकु। तो बताइए राइट आंसर क्या रहेगा? आसान क्वेश्चन है, काफी पूछा जाता है इस तरह का सवाल, ध्यान रखना है आपको, समझ रहे हैं ना? तो बताएं राइट आंसर रहेगा इसका फोर्थ ऑप्शन, कोन्स यानी कि शंकु होता है ना भाई, ग्रीन है, ग्रीन कलर रेड कलर में डिफरेंस नहीं देख पाते, ठीक है, उसको हम कहते हैं कलर विजन, कलर ब्लाइंडनेस, जो कि हरे और लाल में भेद नहीं कर पाते। जितनी भी डिफेंस की नौकरी होती है और जितनी भी रेलवे की नौकरी होती है उसमें कलर विजन का एक बहुत बड़ा अहम रोल होता है। ये, ये अगर प्रॉब्लम है तो आपको नौकरी नहीं मिलेगी, मेडिकल अनफिट रह जाओगे आप, ठीक है, इसलिए इसका ध्यान रखें। और ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, ठीक है, जेनेटिक होती है ये बीमारी, ये भी ध्यान रखें, अनुवांशिक बीमारी है कलर ब्लाइंडनेस, जो कि कोन्स, कोन्स की मौजूदगी से प्रभावित होता है। Which of the following is not one of the important steps in processing tea leaves? चाय की पत्तियों के संसाधन में निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया आवश्यक नहीं है? ठीक है, बताइए चाय की पत्ती की जो संसाधन है, ठीक है, उसमें कौन सी क्रिया की आवश्यकता नहीं होती है? तो सही आंसर रहेगा इसका विदनिंग, ठीक है, मलानन, बेलन की भी जरूरत पड़ेगी, शुष्कन की भी जरूरत पड़ेगी, किण्वन की भी जरूरत पड़ेगी, लेकिन मलानन की आवश्यकता नहीं होती। एक अच्छा क्वेश्चन, ध्यान रखें, जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूं बच्चों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूं, ठीक है, तो 50 50 40 क्वेश्चन, कभी 50 कभी 40, इस तरह से General Science के, General Awareness के, और फिर कभी-कभी करंट अफेयर के सेशन आपके लिए हम लगातार लेकर आते रहेंगे, ठीक है, जुड़े रहे हमारे साथ। Maximum photosynthetic activity occurs in, सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ चलता है? सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ पर चलता है बताइए? राइट आंसर रहेगा blue and red region of light, प्रकाश के नीले और लाल क्षेत्र में। कहां पर होता है? प्रकाश के नीले और लाल क्षेत्र में प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप चलते हैं, ठीक है, प्रकाश के नीले और लाल क्षेत्र में, याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया कि एड्स वायरस हैज, एड्स वायरस क्या होता है? क्या होता है एड्स वायरस?
सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए है, डबल स्टैंडर्ड आरएनए है, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए है या फिर डबल स्टैंडर्ड डीएनए है। ठीक है, बताइए क्या होता है? तो सही आंसर है सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए जो एड्स होता है। ठीक है, इसकी फुल फॉर्म क्या है एड्स की? एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। ठीक है, और आरएनए की राइबोन्यूक्लिक एसिड। ठीक है, आरएनए की फुल फॉर्म भी पता है आपको, राइबोन्यूक्लिक एसिड। ठीक है, एड्स की भी एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, याद रखेंगे दोनों फुल फॉर्म भी, कभी कभी एग्जाम में फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है। आगे चलते हैं, शराब पीकर वाहन चलाने के लिए श्वसन परीक्षण में यातायात पुलिस क्या इस्तेमाल करती है? ठीक है, किस चीज़ का इस्तेमाल करती है? तो राइट आंसर है इसका फर्स्ट ऑप्शन, पहला विकल्प ही सही है, potassium dichromate and sulphuric acid, K two C R two O seven plus H two S O four, potassium dichromate और सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है। जो शराब पीने वाले पीते वक्त पीकर वाहन चलाते हैं ना, उनके श्वसन परीक्षण में यातायात पुलिस इस चीज़ का इस्तेमाल करती है। ठीक है, तो अगर इसको उनके मुंह के सम्मुख लाया जाता है तो एकदम सिरके जैसी तीव्र गंध आती है, तो उससे पता चल जाता है कि उसने अल्कोहल का इस्तेमाल किया है, शराब का इस्तेमाल किया है। Anglo Nubian is a breed of, Anglo Nubian किसकी नस्ल है? शीप, गॉट, पोल्ट्री या फिर कैटल? चलिए राइट आंसर है इसका गॉट। एंग्लो न्यूबियन जो नस्ल है वो बकरी की एक नस्ल है, एक विदेशी नस्ल है। ठीक है, और एंग्लो न्यूबियन कहाँ पर होती है? वो होती है ब्रिटेन में। कहाँ पर होती है बच्चों? ब्रिटेन में। एंग्लो न्यूबियन जो कि बकरी की एक नस्ल है, कहाँ पर होती है? ब्रिटेन में। उसके अलावा टोनबर्ग, टोनबर्ग एक नस्ल है बकरी की ही, तो टोनबर्ग कहाँ पर होती है? टोनबर्ग जो नस्ल है वो होती है स्विट्जरलैंड में। ठीक है, याद रखेंगे स्विट्जरलैंड में। उसके अलावा एक है खोरसानी, खोरसानी, तो खोरसानी कहाँ पर होती है? खोरसानी होती है, ये होती है अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान। ठीक है, ये भी बकरी की नस्ल है, गॉट की नस्ल है। ठीक है, एक होती है Baluchi, Baluchi B L U C H I, Baluchi, तो ये कहाँ पर होती है? ये बलूचिस्तान में। कहाँ पर? बलूचिस्तान में। तो इन चारों ही नस्ल को याद रखें, ब्रिटेन में है एंग्लो न्यूबियन, ठीक है, टॉनबर्ग है स्विट्जरलैंड में, खोरसानी है अफगानिस्तान में और बलूची है बलूचिस्तान में। याद रखना। आगे बढ़ते हैं।
What kind of soil is treated with gypsum to make it suitable for cropping? किस किस्म की मिट्टी में जिप्सम का प्रयोग करके उसे फसल उगाने के उपयुक्त बनाया जाता है? तो किस तरह की मिट्टी होती है? अल्कलाइन है, एसिडिक है, वाटर लॉक्ड है, soil with excessive clay content. बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? तो राइट आंसर है इसका एल्कलाइन। क्या राइट आंसर रहेगा? एल्कलाइन। ठीक है, क्षारीय। Which one of the following is a female sex hormone? निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन है? इसमें से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन है? एस्ट्रोजन है, एंड्रोजन है, ऑक्सीटोसिन है या फिर इंसुलिन है। ठीक है, तो कौन सा है? राइट आंसर रहेगा एस्ट्रोजन। ठीक है, एस्ट्रोजन जो कि स्त्रीलिंग हार्मोन है, सेक्स हार्मोन है। कठोर शारीरिक श्रम करने वाले श्रमिकों की हथेली तथा तलवों की त्वचा मोटी हो जाने का कारण क्या होता है? Thick epidermis, thick dermis, thick subcutaneous tissue and all of these. बताइए, कठोर शारीरिक श्रम जो करते हैं लोग, श्रमिक करते हैं, उनकी हथेली और तलवे की त्वचा जो होती है मोटी हो जाती है, तो उसका कारण क्या होता है? तो उसका कारण यहाँ पर रहेगा बच्चों चौथा ऑप्शन, ऑल ऑफ these, सभी ऑप्शन ठीक हैं। यानी कि थिक एपिडर्मिस मोटी बाह्य त्वचा, थिक डर्मिस मोट चर्म, मोटा चर्म, थिक सबकॉन्टिशियस टिश्यू मोटा अवत्वक ऊतक। तो तीनों ही ऑप्शन ठीक है, यानी कि फोर्थ ऑप्शन सभी राइट आंसर हमारा रहेगा। Typhoid fever is caused by, आंत्र ज्वर किसके कारण होता है? टाइफाइड जो फीवर होता है वो किसके कारण होता है बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है परीक्षाओं में कि टाइफाइड किसके कारण होती है बीमारी। तो वायरस, बैक्टीरिया, फंगस, एलर्जी, बताइए। तो राइट आंसर क्या है इसका? राइट आंसर है जी जीवाणु। जीवाणु कौन सा जीवाणु? बैक्टीरिया का नाम क्या है? उस बैक्टीरिया का नाम क्या है जिससे टाइफाइड फीवर होता है? कौन सा बैक्टीरिया होता है? तो वो बैक्टीरिया होता है साल्मोनेला टाइफी, साल्मोनेला टाइफी, ठीक है, टाइफी, टाइफोसा भी बोलते हैं, टाइफी बोल देते हैं, साल्मोनेला टाइफी, जिससे टाइफाइड की बीमारी होती है, टाइफाइड फीवर होता है, बैक्टीरिया का नाम है ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following blood group is a universal recipient? निम्न में से कौन सा रुधिर वर्ग विश्वव्यापी अदाता है, यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहा जाता है, कौन सा है वो? तो बताएं, ए है, बी है, ए बी है या फिर ओ है। तो क्या राइट आंसर रहेगा? राइट आंसर रहेगा जी रेसिपिएंट होता है ए बी, ठीक है, जो किसी का भी रक्त ले लेता है, और जो देने वाला होता है, डोनर होता है, वो होता है ओ, ओ होगा यूनिवर्सल डोनर, याद रखेंगे, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। Rod shaped bacteria is called, शल्काकार जीवाणु। रॉड शेप्ड बैक्टीरिया किसको कहा जाता है? बैसिलस को, स्प्रिलियम को, कॉकस को या फिर कोमा को? बताइए किसको कहा जाता है? रॉड शेप्ड बैक्टीरिया किसको कहा जाता है? ठीक है, तो राइट आंसर रहेगा आपका बैसिलस। क्या राइट आंसर रहेगा? बैसिलस, जो कि रॉड शेप्ड बैक्टीरिया होता है। ठीक है, चलिए जल्दी जल्दी कर रहे हैं। और what is a sponge? Sponge क्या है? ये फंगस है, फॉसिल है, प्लांट है, एक एनिमल है। अब ऑप्शन के आधार पर इसको आंसर देना है, थोड़े से बच्चे कंफ्यूज रहेंगे जी ऑप्शन कैसे दे दिया अटपटे से। तो ऑप्शन के हिसाब से अगर देखें तो कोई एक प्रकार का वो जंतु होता है, एक प्रकार का जंतु जिसको हम बोलते हैं। और किस फाइलम के अंतर्गत आता है? फाइलम का नाम क्या है? फाइलम है उसका क्या है? पेरीफेरा। पेरीफेरा फाइलम के अंतर्गत आता है जी स्पंज, जो एक प्रकार का जंतु है। तो जंतु ऑप्शन यहाँ पर कहाँ पर है ही नहीं, तो एनिमल हम आंसर लगा देंगे उसके आधार पर। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, जैसा पूछा गया वैसा ही आपके सामने लाकर रख दिया है, तो राइट आंसर रहेगा एनिमल। ठीक है, चलिए, ऐसे युगल जिसका रुधिर वर्ग क्रमशः ए और बी है कि बच्चों में निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग पाया जाएगा? ठीक है, अगर ए और बी है रुधिर वर्ग और वो उनके बच्चे होते हैं तो उनमें कौन सा रुधिर वर्ग हो सकता है? राइट आंसर रहेगा इसका क्या रहेगा? First, second, third, four, third answer A B, A B और ओ, यानी कि ए बी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ए बी भी हो सकता है और ओ बी, यानी कि चारों ग्रुप में से कोई भी ग्रुप हो सकता है उनके बच्चों। Which of the following diseases is caused by a virus? निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस से उत्पन्न होता है? Poliomyelitis, malaria, whooping cough, ringworm. बताइए क्या सही विकल्प रहेगा, सही आंसर क्या रहेगा इस क्वेश्चन का? तो फर्स्ट ऑप्शन पोलियो, पोलियोमाइलेटाइस। ठीक है, पोलियोमाइलेटाइस बिल्कुल राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का, राइट आंसर रहेगा पोलियोमाइलेटाइस। ठीक है, समझ रहे हैं ना, बिल्कुल सही आंसर पोलियोमाइलेटाइस। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पैथोजेनिक बैक्टीरिया सिक्रेट्स, रोगजनक जो जीवाणु होते हैं वो किस चीज को निस्सारित करते हैं? एंटीजन्स है, एंटीबॉडीज है, हार्मोन्स है, इंटरफेरॉन्स है। ठीक है, प्रतिजन, प्रतिरक्षी हार्मोन या फिर इंटरफेरॉन। ठीक है, बताइए क्या राइट आंसर रहेगा? आंसर रहेगा इसका एंटीजन। ठीक है, प्रतिजन, प्रतिजन बिल्कुल सही विकल्प है, रोगजनक जीवाणु निस्सारित करते हैं प्रतिजन। पार्किंस रोग के इलाज को विकसित करने में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए निम्नलिखित में से किस नोबेल पुरस्कार दिया गया था? किसको दिया गया था नोबेल पुरस्कार?
अरविंद कॉर्लसन है, वॉल्टर कोन है, रॉबर्ट बी लॉ फ्लिन है, फैरड मुराद है। तो बताइए क्या राइट आंसर रहेगा? तो राइट आंसर है अरविंद कॉर्लसन। क्या राइट आंसर है? अरविंद कॉर्लसन उनका नाम है जिन्हों जिनको सबसे पहले पार्किंसन रोग पार्किंसन रोग के इलाज के लिए जो नोबेल पुरस्कार मिला था, अरविंद कॉर्लसन। ठीक है, क्या होता है पार्किंसन में? हाथ पैर हिलने लगते हैं। जब साठ की एज आती है ना तो हाथ पैरों में हिलना शुरू हो जाता है, उसको बोलते हैं पार्किंसन रोग। Who discovered cholera germs? हैजे के रोगाणुओं की खोज किसने की थी? हैजे के जो रोगाणु हैं उनकी खोज किसके द्वारा की गई थी? रॉबर्ट कोच है, रेने लेनेक है, ड्रेसर है या फिर हैंसेन है। तो बताइए क्या राइट आंसर रहेगा? Robert Koch, Rene Laennec, Dresser या फिर Hansen? Right answer Robert Koch. ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन, फर्स्ट विकल्प हमारा सही है। रॉबर्ट कोच के द्वारा हैजा के रोगाणुओं की खोज की गई थी। ठीक है, जिसको बोलते हैं विब्रियो कोलेरिया, विब्रियो कोलेरिया। ठीक है, रॉबर्ट कोच के द्वारा खोजा गया था। मधुमेह के रोगियों द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाले स्वीटेक्स में कितनी ऊर्जा होती है? पाँच कैलोरी होती है, दस कैलोरी, सौ कैलोरी या फिर शून्य कैलोरी। स्वीटेक्स का इस्तेमाल करते हैं जो कि शुगर पेशेंट होते हैं, डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं। ठीक है, तो उसमें कितने कैलोरी ऊर्जा होती है? तो उसमें होती है बच्चों बिल्कुल ज़ीरो। जी हाँ, शून्य कैलोरी रहती है उसमें, कोई कैलोरी नहीं, यानी कि शून्य कैलोरी, जीरो कैलोरी एनर्जी है। Who discovered sex hormone? Sex hormone का पता किसने लगाया? ड्रेसर है, यूजिन स्टीनेक है, एडमंड कॉल्विन है, सैमुअल कोहेन है। सेक्स हार्मोन का पता किसने लगाया? Who discovered sex hormone, बताइए। तो राइट आंसर है यूजिन स्टीनेक। बताइए, यूजिन स्टीनेक राइट आंसर। ठीक है, अच्छा मुझे ये बताओ कि आपको जल्द से जल्द वो करा दूं डिस्कवरी और इन्वेंशन से रिलेटेड क्वेश्चन। डिस्कवरी और इन्वेंशन के हंड्रेड क्वेश्चन है, हंड्रेड क्वेश्चन करा देंगे, दो पार्ट में हो जाएंगे, फिफ्टी फिफ्टी करके। ठीक है, तो वो करा देते हैं। डिस्कवरी इन्वेंशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहाँ से दो तीन सवाल हर बार पेपर में। ठीक है, फिर ब्रांड एम्बेसडर से रिलेटेड क्वेश्चन है, सीईओ से रिलेटेड General Awareness static GK का पार्ट है, यूएनओ से रिलेटेड क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये सब आपको कंप्लीट करा देंगे सब लाइव क्लासेस के जरिए। तो जुड़े रहें आप मेरे साथ, मेरी इन क्लासेस के साथ। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि किन मूल इकाइयों से मानव के अतिरिक्त भाग यानी कि हिस्से तैयार किए जा सकते हैं। What are the basic units from which human spare parts can be created?
Nerve cells, stem cells, heart cells या फिर किडनी सेल्स, बताइए। तो राइट आंसर रहेगा इसका, क्या राइट आंसर रहेगा? स्टेम सेल्स, ठीक है, नर्व सेल्स नहीं रहेगा, स्टेम सेल्स राइट आंसर रहेगा। क्या राइट आंसर रहेगा? स्टेम सेल्स, यानी कि स्टेम कोशिकाएं, ठीक है। स्टेम कोशिकाएं जो होती हैं क्या करती हैं वो, जो कि मानव के अतिरिक्त भाग यानी कि हिस्से तैयार करने में सहायक होती हैं, सही है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आसंजित श्लेष्माभ यानी कि एडहेरेंट म्यूकॉइड क्षारीय पदार्थों द्वारा आमाशय के भीतरी आवरण को ढक लेने से क्या होता है? Digest starch, act against bacteria, prevent the action of pepsin of mucosa, prevent viral infection. क्या है? Prevent the action of pepsin of mucosa, श्लेष्मिका पर पेप्सिन का प्रभाव रुक जाता है। पेप्सिन का एक एंजाइम है तो उसका प्रभाव जो होता है श्लेष्मिका पर रुक जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। The area of the human tongue sensitive to bitterness is restricted to, मनुष्य के जीभ के किस क्षेत्र पर कड़वाहट की संवेदना सीमित रहती है? टिप है, एजिस है, मिडिल पार्ट है, पोस्टीरियर पार्ट है, तो बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? चलिए राइट आंसर है फोर्थ, पोस्टीरियर पार्ट। क्या रहेगा आंसर? पिछला भाग, जो पोस्टीरियर पार्ट होता है जीभ के, मनुष्य के जीभ के किस क्षेत्र पर कड़वाहट की संवेदना सीमित होती है, तो वो पिछले पार्ट पर सीमित होती है। Which of the following blood cells is compulsory for blood coagulation? ये है ब्लड कोगुलेशन वाला क्वेश्चन, रक्त स्कंदन वाला। मैंने दूसरा तीस, तीसरा सवाल कराया था ना, तो ये है रक्त स्कंदन, वो ब्लड सर्कुलेशन था, ये ब्लड कोगुलेशन है, दोनों के में फर्क है। तो प्लेटलेट्स हैं, रेड ब्लड कॉर्पसल्स हैं, वाइट ब्लड कॉर्पसल्स है, या फिर लिम्फोसाइट है। तो क्या राइट आंसर रहेगा इसका? राइट आंसर रहेगा ब्लड प्लेटलेट्स, पट्टिकाणु, ठीक है, जो रक्त पट्टिकाणु होती हैं, ठीक है, प्लेटलेट्स, ब्लड प्लेटलेट्स, वो राइट आंसर होगा कोगुलेशन के लिए, ब्लड कोगुलेशन के लिए। अगर सर्कुलेशन होता तो लिम्फोसाइट लसीकाणु राइट आंसर रहेगा, ठीक है, जो कि वो लास्ट क्वेश्चन जो हमने अभी कराया था वो था जिस टाइप का। Which was the first antibiotic, प्रथम वियुक्त प्रतिजैविकी यानी कि एंटीबायोटिक कौन सा था? टेरामाइसिन है, नियोमाइसिन है, पेनिसिलिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है। पहला एंटीबायोटिक, सबसे पहला सवाल मैंने आज क्या कराया है? पेनिसिलिन। पेनिसिलिन किससे निकाला जाता है? फफूंदी से, फंगस से, ठीक है। पहला एंटीबायोटिक है आपका पेनिसिलिन, समझ रहे हैं ना, पेनिसिलिन जिसकी खोज की थी अलेक्जेंडर ठीक है, अलेक्जेंडर ने की थी उन्नीस सौ उनतीस में, अट्ठाईस उनतीस दोनों दे देते हैं, दोनों याद रखें, कभी बुक में अट्ठाईस कभी उनतीस, दोनों डेट याद रखें। ऐसा नहीं होगा कि एग्जाम में आपको डेट पूछ ले और दोनों ही दे दे, अट्ठाईस या उनतीस। ठीक है, तो पेनिसिलिन जो कि पहला एंटीबायोटिक अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा खोजा गया था, ठीक है, जो कि फफूंद से निकाला गया था, फफूंदी से निकाला गया था। वायरस कंटेन्स, विषाणु वायरस में क्या होता है? ठीक है, क्या होता है? प्रोटीन और लिपिड, न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट और न्यूक्लिक एसिड। चलिए बताते हैं इसका राइट आंसर क्या रहेगा। सेकंड ऑप्शन रहेगा न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, और प्रोटीन। प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड से बने हुए होते हैं हमारे वायरस यानी कि विषाणु। ठीक है, What may be the cause of malfunctioning of thyroid gland of two, यानी कि थायराइड ग्रंथि के कम कारण करने का क्या कारण हो सकता है? आयोडीन की कमी है, आयरन डेफिशिएंसी है, कैल्शियम डेफिशिएंसी है, या फिर विटामिन सी डेफिशिएंसी है। आयोडीन की कमी, लोहे की कमी, कैल्शियम की कमी या फिर विटामिन सी की कमी। तो क्या राइट आंसर रहेगा? तो सीधा सीधा ये तो सबसे आसान सवाल है। फर्स्ट ऑप्शन रहेगा आयोडीन डेफिशिएंसी। आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए बोला जाता है ना, तो आयोडीन की कमी से ही थायराइड बनता है। ठीक है, थायराइड की प्रॉब्लम बनती है। जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को लाइक और शेयर नहीं किया है, जल्दी से लाइक कर दें और शेयर भी कर दें, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर लाइक शेयर नहीं करेंगे तो व्यूज़ नहीं आएंगे अच्छे से, व्यूज़ नहीं आएंगे, हमें मोटिवेशन नहीं मिलेगा और ये क्लास कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो एक हज़ार क्वेश्चन अगर चाहते हैं General Science के मैं बहुत जल्दी कवर करा दूं, तो बिल्कुल इनको लाइक और शेयर ज़रूर से करके चलें। ठीक है, कुछ बच्चे बड़े स्वार्थी होते हैं कि मुझे मिल जाए और किसी को ना मिले। देखिए, स्वार्थ करने से कोई फ़ायदा नहीं है, जो पढ़ने वाला है पढ़ेगा वो ही। ठीक है, आपकी पढ़ाई आपसे कोई नहीं छीन सकता, आपका हक जो है वो आपसे कोई नहीं छीन पाएगा। लेकिन अगर आप भलाई करेंगे, दूसरों के लिए अगर रास्ते बनाएंगे, तो आपके रास्ते खुद ब खुद बनते चले जाएंगे। तो ध्यान रखें इस चीज़ को। निम्न में से कौन सी ग्रंथि केवल स्त्रियों में पाई जाती है? तो कौन सी होगी? थर्ड ऑप्शन ओवियरी, अंडाशय इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, अंडाशय। तो चाहते हैं अगर लगातार क्लासेस चलती रहें और एक हज़ार क्वेश्चन हम जल्दी से करा दें, General Awareness में जो भी मैंने top top most important topic बताएं वो भी करा दूं, तो बिल्कुल जुड़ें इस कोर्स के साथ, इस क्लास के साथ, लाइव सेशन के साथ, और लाइक और शेयर जरूर से करें, चैनल को सब्सक्राइब करके चलें। Which one of the following is not a function of kidney? निम्न में से कौन सा काम गुर्दा नहीं करता है? ठीक है, किडनी का काम इनमें से कौन सा नहीं होता है?
रक्त पीएच का नियमन, ठीक है, शरीर से उपापचयी अपशिष्ट का निष्कासन, प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज, प्रतिरक्षी तत्वों का उत्पादन, या फिर रक्त में परासरणी दाब का नियमन, है ना। बताइए तो सही विकल्प क्या हो सकता है? चलिए राइट आंसर है इसका प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज, ठीक है, प्रतिरक्षी तत्वों का उत्पादन, ठीक है, प्रतिरक्षण, प्रतिरक्षी तत्वों का उत्पादन यानी कि production of antibodies right answer रहेगा। Water in plants is transported by, पौधों में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है? देखिए एक जल का परिवहन बोलता है, एक भोजन का, ठीक है, भोजन को बोलते हैं फूड। अब जल का पूछे तो जाइलम याद रखो, जाइलम, जा से जल, जा से जाइलम। भोजन का पूछे फूड होता है, भोजन को फूड बोलते हैं, तो उसको याद रखो फ्लोएम, फ्लोएम, ठीक है, इस तरह से याद रखो, कभी गलत नहीं होगा। तो पौधों में जल का परिवहन पूछ रहा है, जल, जा से जल, जा से जाइलम, तो जाइलम राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगर फूड होता कि पौधों में भोजन का परिवहन किसके माध्यम से होता है तो वो फ्लोएम रहेगा। समझ रहे हैं ना मेरी बात को? तो जा से जल, जा से जाइलम, भोजन को फूड बोलते हैं तो फूड को फ्लोएम, ठीक है, ये रहेगा याद करने का सही तरीका, कभी कंफ्यूजन ही नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से वे रक्त कणिकाएं कौन सी है जो रोगों का प्रतिरोध करने में सहायता करती है? What are the blood corpuscles that help to build up resistance against disease? चलिए वो क्या होता है? ल्यूकोसाइट्स, श्वेत कणिकाएं जिनको बोलते हैं W B C, white blood cells, ठीक है, श्वेत कोशिकाएं, ल्यूकोसाइट्स। ये क्या करते हैं, कौन सी कोशिकाएं हैं? रक्त कणिकाएं डब्ल्यू बी सी, जो रोगों का, का प्रतिरोध करने में हेल्प करते हैं, रेजिस्टेंस अगेंस्ट डिजीज, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, which is the gland that holds the body's thermostat? निम्नलिखित में से वह ग्रंथि कौन सी है जो शरीर को ताप स्थापी रखती है? ठीक है, ताप स्थापी रखने का काम करती है। पीनियल ग्लैंड है, पिट्यूटरी ग्लैंड है, थायराइड ग्लैंड है, हाइपोथैलेमस ग्लैंड है, ठीक है, हाइपोथैलेमस ग्लैंड है। चलिए तो बताइए चारों ऑप्शन में से कौन सा राइट आंसर आएगा जो कि बॉडी को ताप स्थापी बनाती है, थर्मोस्टेट बनाती है? राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल राइट आंसर फोर्थ रहेगा, हाइपोथैलेमस। ना पीनियल रहेगा, ना पीयूष रहेगा, ना अबटू रहेगा। राइट आंसर हाइपोथैलेमस, जो कि शरीर के टेम्परेचर को, बॉडीज के टेम्परेचर को, ठीक है, स्थायी बनाने का काम करती है, होल्ड्स करने का काम करती है, ठीक है। चलिए लाइक शेयर करते रहना, आगे बढ़ते हैं। The presence of what distinguishes a plant cell from an animal cell? किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? ठीक है, बताइए।
चलिए राइट आंसर रहेगा सेल वॉल, ठीक है, कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति जो कि पादप कोशिका और इसके बीच में, दोनों के बीच में डिफरेंस पैदा करती है, ठीक है। चलिए तो बच्चों यहाँ पर आज हमने कंप्लीट किए 50 एमसीक्यूज जो कि General Science के हैं, General Science के, ठीक है, 50 एमसीक्यू। आई होप कि आपको क्लास पसंद आई होगी। बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल क्वेश्चंस की सीरीज़ में लेकर आया हूँ। आज आपको 50 एमसीक्यू क्वेश्चंस यहाँ पर कंप्लीट कराऊंगा। अगले 40 से 45 मिनट की ये आ, क्लास रहेगी, तो बिल्कुल जुड़ें फटाफट से, आ, लाइक कर दें, शेयर कर दें और भी बच्चों को जोड़ दें और ख़ुद से चेक करें कि आपने कितनी तैयारी कर रखी है। जिन बच्चों ने तैयारी कर रखी है वो अपनी प्रिपरेशन को यहाँ पर चेक कर सकते हैं और जिन बच्चों की प्रिपरेशन नहीं है वो इन क्लासेस के जरिए जुड़कर अपनी प्रिपरेशन को बेहतर बना सकते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल very first question, first question से क्लास की शुरुआत करते हैं। लाइक शेयर जरूर से करते हैं स्टूडेंट्स, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। फर्स्ट क्वेश्चन है कि hay fever is a sign of, पराग ज्वर निम्नलिखित में से किसका लक्षण है? किसका लक्षण है पराग ज्वर? कुपोषण, एलर्जी, ओल्ड एज, ओवरवर्क। मैं बिल्कुल भी कमेंट पे ध्यान नहीं दूंगा, आप कमेंट में आंसर देते रहें, ठीक है। जो भी आपको रिप्लाई, जो भी कुछ कहना है, कोई भी आपकी फरमाइश है तो जो भी आपको कहना है वो आप दे दीजिए, मैं बाद में कमेंट पढ़ लूँगा और आपके जैसा भी सजेशन होगा जिस हिसाब से उसको आगे हम कंसिडर करके चलेंगे, क्योंकि यहाँ पर मैं क्लास ले रहा हूँ, फटाफट ले रहा हूँ, तो कमेंट पर ज़्यादा मेरा फोकस नहीं रहेगा। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का, और राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका यहाँ पर एलर्जी, ठीक है। एलर्जी यानी कि एलर्जी राइट आंसर रहेगा। एलर्जी के कारण ना, नाक जो होती है, नाक के वायु मार्गों का प्रदाह होना यानी कि पराग ज्वर है, फीवर कहलाता है, जिसको एलर्जिक राइनाइटिस भी बोलते हैं, इसको एलर्जिक एलर्जिक राइनाइटिस भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, ध्यान देंगे। क्वेश्चन ये है कि Edward Jenner is a associated with, Edward Jenner निम्नलिखित में से किस बीमारी से जुड़े हुए हैं? किस बीमारी से जुड़े हुए हैं एडवर्ड जेनर? बताइए क्या विकल्प रहेगा सही विकल्प? कोलोरा है, टाइफाइड है, स्मॉल पॉक्स है, स्मॉल पॉक्स और फिर है पैरालिसिस, ठीक है। तो बताइए राइट आंसर है इसका, राइट आंसर रहेगा स्मॉल पॉक्स यानी कि जिसको हम बोलते हैं चेचक। तो चेचक का टीके का विकास किया था एडवर्ड जेनर ने, ठीक है, 1775 में, 1775 में, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
The scientist who explained about blood circulation for the first time was, निम्नलिखित में से वह वैज्ञानिक कौन है जिन्होंने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी? ठीक है, रुधिर परिसंचरण की व्याख्या करने वाले कौन थे? Antony, Anton, Antony van Leeuwenhoek, William Harvey, Gregor Mendel या फिर रोनाल्ड रॉस। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर, सही आंसर है सेकंड ऑप्शन विलियम हार्वे। ठीक है, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही विकल्प रहेगा। विलियम हार्वे ने ही खोज की थी। किसकी खोज की थी, किसकी बात कर रहे हैं हम? एड, जो बात कर रहे हैं रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी इन्होंने। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है हमारा, which one of the following is not a digestive enzyme. इनमें से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? पेप्सिन, रेनिन, इंसुलिन क्या है और एमिलोप्सिन। बताइए क्या रहेगा सही विकल्प? सही विकल्प रहेगा इसका सही आंसर है बच्चों वो रहेगा इंसुलिन। इंसुलिन क्योंकि एक एंजाइम नहीं है, इंसुलिन क्या है? एक हार्मोन है। ठीक है, हार्मोन है जिसका सिक्रेट कौन करता है, किस कौन कहाँ पर होता है? पेनक्रियाज में। ठीक है, पेनक्रियाज में इसको सिक्रेट किया जाता है बीटा सेल्स के द्वारा, बीटा सेल्स। ठीक है, सेक्रेशन जो होता है इसका बीटा सेल्स के द्वारा होता है। और इंसुलिन की कमी से क्या होता है? शुगर की बीमारी होती है जिसको हम बोलते हैं डायबिटीज, मधुमेह। ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो इंसुलिन हार्मोन है, बाकी सब क्या है यहाँ पर, वो एंजाइम है। निम्नलिखित में से किस खाद्य फसल में प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक होती है? Which of the following blood crops has the maximum content of protein? Cassava है, सोयाबीन है, वीट है, ठीक है, और मेज यानी कि मक्का। तो सही विकल्प है सोयाबीन। सोयाबीन बिल्कुल करीब करीब 40-42% के आसपास इस पर प्रोटीन पाया जाता है। सबसे ज़्यादा जो प्रोटीन पाया जाता है वो सोयाबीन में भी पाया जाता है। ठीक है, सोयाबीन में ही पाया जाता है। सोयाबीन के अंदर 40 से 42% मैंने बताया प्रोटीन, और 20 से 22-23% तक आप इसमें मान सकते हैं फैट होता है, फैट होता है, और 30% के आसपास इसमें होता है कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। और सोयाबीन का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। ये भी सवाल बहुत पूछा जाता है कि सोयाबीन का प्रोडक्शन इंडिया में सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, तो मध्य प्रदेश में। ये भी आप याद रख के चलेंगे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Where did the new form of pneumonia SARS start? Pneumonia का नया रूप सार्स निम्नलिखित में से किस देश में शुरू हुआ था? कनाडा, सिंगापुर, चीन, थाईलैंड। थाईलैंड। ठीक है, तो कौन सा, जितनी भी बीमारियां हैं, जितनी भी बीमारी है, भयंकर बीमारी कौन देने का काम करता है? हमारे दो फेवरेट दोस्त हैं, हमारे दो फेवरेट कंट्री दोस्त हैं, है ना, उनमें से एक तो आतंक मचाने का काम करता, आतंकवाद को जन्म देता है, और एक देता है जी बीमारी को जन्म देता है। आतंकवाद को जन्म देता है आपका प्रिय दोस्त पाकिस्तान, ठीक है, पाकिस्तान, क्योंकि सबसे ज़्यादा बार भाई हम किसका नाम लेते हैं, अपने दोस्त का ही तो नाम लेते हैं। पाकिस्तान ये कर रहा है, पाकिस्तान वो कर रहा है। वैसे ही चाइना का नाम लिया जाता है, तो चाइना भी बहुत बड़ा जिगरी दोस्त चाइना, ठीक है। तो सार्स की बीमारी जो है वो चाइना की ही then है, और इस वक्त जो एक बहुत बड़ा पेंडेमिक चल रहा है नोवल कोरोना वायरस को कोविड नाइन्टीन, वो भी चाइना की ही then है, ठीक है। किसके द्वारा होता है ये? स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस कोकस न्यूमोनी, न्यूमोनी नाम का एक जीवाणु होता है, बैक्टीरिया होता है, उसके द्वारा ही सार्स की बीमारी बनती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The total number of vertebrae in a human being is, मानव में कशेरुकों की कुल संख्या कितनी है? कितने कशेरुक होते हैं मानव शरीर के अंदर, ठीक है। तो बताइए राइट आंसर क्या रहेगा इसका? इसका राइट आंसर रहेगा वो रहेगा थर्टी थ्री, तैंतीस कशेरुक होते हैं, ठीक है। चलिए, नवजात शिशु को बीसीजी का टीका कब लग जाना चाहिए? आ, तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ बताइए भाई। जन्म लेने के तत्काल बाद, ठीक है, अड़तालीस घंटे के भीतर, सात दिन के भीतर, या फिर छः महीने के भीतर, ठीक है। तो सही विकल्प रहेगा इसका वो रहेगा अड़तालीस घंटे, ठीक है। जन्म लेने के अड़तालीस घंटे, फोर्टी एट आवर्स के अंदर लग जाना चाहिए। बीसीजी की बात कर रहे हैं, बीसीजी, बीसीजी की फुल फॉर्म रहेगी bacillus Calmette Guerin, bacillus Calmette Guerin, ये राइट इसकी फुल फॉर्म रहेगी, ठीक है। तपेदिक के लिए लगाया जाता है इसको, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। The hybrid between horse and donkey is called, घोड़े और गधे से पैदा जानवर की संकर जाति को क्या कहा जाता है, क्या बोला जाता है उसको? पोनी यानी कि टुट्टू जिसको बोला जाता है, कोल्ट यानी कि बछड़ा, मुलू, मूले यानी कि खच्चर, या फिर जेबरा। तो राइट आंसर क्या रहेगा? मूले यानी कि खच्चर, खच्चर इसका राइट आंसर रहेगा, जो कि घोड़े और गधे की संकर प्रजाति से बनता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। लाइक शेयर करते रहें सभी बच्चे, लाइक जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक कर दें, शेयर नहीं किया है शेयर कर दें, व्हाट्सअप पर, व्हाट्सअप पर, टेलीग्राम पर, जहां पर भी आप जुड़े हुए हैं, क्योंकि इससे क्या होगा, हमें मोटिवेशन मिलेगा। हमें भी तो मोटिवेशन की ज़रूरत होती है ना, ऐसा थोड़ी ना है कि आपको ही मोटिवेशन चाहिए, हमें भी तो मोटिवेशन, जितने ज़्यादा बच्चे देखेंगे, जितने ज़्यादा बच्चे जुड़ पाएंगे क्लास के साथ, तो मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है। तो बिल्कुल मोटिवेशन के लिए ज़रूर से जुड़ें।
Which among the following living being has respiratory organ but does not have brain? निम्नलिखित में से वह प्राणी कौन सा है जिसका स्नायु तंत्र तो होता है परंतु मस्तिष्क नहीं होता? ठीक है, क्रैब, केकड़ा, स्टारफिश, ब्लड शुकर, जोक, सिल्वर फिश। ठीक है, ये हमारा राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। चलिए तो बताइए क्या राइट आंसर रहेगा, जल्दी से बताएं इनमें से क्या सही आंसर रहेगा। तो सही आंसर है इसका स्टारफिश, जो कि वाकई में क्या है, जिसमें स्नायु तंत्र तो होता है लेकिन उसमें ब्रेन नहीं होता, मस्तिष्क नहीं होता है। ठीक है, मस्तिष्क उसमें नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which vitamin helps in blood coagulation. निम्नलिखित में से आ, कौन सा विटामिन ऐसा है जो रक्त स्कंदन में सहायक होता है? रक्त स्कंदन में कौन सा विटामिन सहायक होगा? Vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin E. तो क्या राइट आंसर रहेगा? राइट आंसर रहेगा बच्चों इसका वो रहेगा विटामिन के। ठीक है, जो कि ब्लड क्लोटिंग में सहायक होता है। इसको क्या नाम दिया जाता है, इसका केमिकल नेम क्या है? तो केमिकल नेम क्या है इसका? केमिकल नेम है फिलोक्विलोन, फिलोक्विलोन। ठीक है, ये बोला जाता है आपका, किसको बोला जाता है? विटामिन के को बोला जाता है, विटामिन के। ठीक है, चलिए, which one of the following is an abnormal constituent of urine. निम्नलिखित में से कौन सा घटक मूत्र का अपसामान्य घटक है? ठीक है, creatinine, urea, uric acid, ketone bodies. ठीक है, तो बताइए क्या राइट आंसर रहेगा? तो सही आंसर रहेगा इसका कीटोन बॉडीज। इसमें ये नहीं पूछा कि इसमें क्या पाया जाता है, ठीक है, पाया जाता तो यूरिक एसिड हम बता देते, यूरिक एसिड पाया जाता है, लेकिन इसमें कौन सा अपसामान्य घटक पूछा है तो वो रहेगा ketone bodies. N H two C O N H two, ये क्या है? यूरिया है, यूरिया होता है ना, तो सी ओ सी ओ, ठीक है, तो ये इसका जो कीटोन निकाय कैसे बनेगा? C single bond single bond double bond O, तो ये क्या बनता है? ये इसका कीटोन, कीटोन निकाय, कीटोन बॉडीज बन जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर बहुत तेजी से। Which one of the following cell produce antibodies. निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका प्रतिरक्षी पैदा करती है? स्नोफिल्स, मोनोसाइट, बेसोफिल या फिर लिम्फोसाइट। बताइए क्या राइट आंसर रहेगा, जल्दी से बता दो मुझे क्या राइट आंसर है। कौन सी कोशिका प्रतिरक्षी पैदा करती है?
ये रहेगा लसिका, ठीक है, लिम्फोसाइट। क्या राइट आंसर रहेगा? लिम्फोसाइट यानी कि लसिका, जो कि एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करने का काम करती है। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं कि the vitamin which help in clotting of blood is, रक्त के स्कंदन में मदद करने वाला विटामिन, ये तो रिपीट हो गया, मजे आ गए। ए डी बी के, अभी हमने बात की कौन सा विटामिन होता है, अभी तो बात की हमने, तो कौन सा विटामिन होता है? विटामिन, विटामिन के, जी, फिलोक्विनोन, ठीक है, तो विटामिन के राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है कि at very high altitude the red blood corpuscles in the human body will, बहुत अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाओं का आकार क्या होता है? बढ़ जाता है, आकार छोटा हो जाता है, या संख्या बढ़ जाती है, या संख्या घट जाती है? बताइए क्या रहेगा सही आंसर। तो जब बहुत अधिक ऊंचाई पर जाते हैं तो आरबीसी जो होती है, आरबीसी का क्या होता है? साइज इंक्रीज हो जाता है, इंक्रीज इन साइज, आकार बढ़ जाता है, ठीक है, क्या हो जाता है? आकार बढ़ जाता है, समझ रहे हैं ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। Darwin finches refers to a group of, Darwin finches का प्रयोग किस समूह के लिए किया जाता है? फिशेस मछलियों के लिए, लिजार्ड छिपकलियों के लिए, बर्ड्स पक्षियों के लिए, या फिर एम्फीबियंस यानी कि उभयचरों के लिए। ठीक है, तो बताइए क्या सही आंसर रहेगा? सही आंसर है इसका बर्ड्स यानी कि पक्षी, ठीक है, पक्षियों के लिए। डार्विन फिंचेस का प्रयोग किस समूह के लिए किया जाता है? तो पक्षियों के लिए किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। The tissue in man where no cell division occurs after birth is, जन्म के बाद मनुष्य के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता? स्केलेटल है, नर्व्स है, कनेक्टिव है, ठीक है, संयोजी जिसको बोलते हैं, या फिर जर्मिनल है, जनन। तो क्या राइट आंसर रहेगा? राइट आंसर रहेगा इसका नर्व्स, नर्व्स यानी कि तंत्रिका। जन्म के बाद मनुष्य के तंत्रिका ऊतक में कोई कोशिका, कोई भी सेल डिवीजन नहीं होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। The source of oxygen generated during photosynthesis is, प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का सोर्स क्या है? वाटर है, कार्बन डाइऑक्साइड है, क्लोरोफिल है, मेसोफिल सेल्स है, बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का सोर्स क्या है? तो राइट आंसर क्या है? वाटर, जल, एच टू ओ, जो कि प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस के दौरान ऑक्सीजन को जनरेट करने का काम करते हैं, ठीक है, ऑक्सीजन को जनरेट करने का काम करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
The metal present in insulin is, insulin में निम्नलिखित में से कौन सी धातु पाई जाती है? तांबा, लोहा, जस्ता, मैग्नीशियम। अभी हमने इंसुलिन की बात की, क्या है इंसुलिन? एक हार्मोन है जिसकी कमी से डायबिटीज होता है। तो कौन सी धातु पाई जाती है इसमें, कौन सा मेटल पाया जाता है? मेटल पाया जाता है इसमें जिंक, जिंक जिसको हम बोलते हैं जस्ता, ठीक है, जिंक पाया जाता है, जस्ता इसमें पाया जाता है। Roundworm is a human parasite found in the, गोल कृमि एक मानव परजीवी है जो क्या करता है, क्या कहां पर पाया जाता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में, लीवर में, स्टोमक में या फिर लार्ज इंटेस्टाइन में, कहां पर पाया जाता है ये गोल कृमि? ठीक है, तो बताइए सही विकल्प है इसका लार्ज इंटेस्टाइन, वृद्धांत्र में पाया जाता है, कहां पर? लार्ज इंटेस्टाइन में। ठीक है, जो बच्चे अभी जुड़े हैं जल्दी से क्लास को लाइक कर दें, शेयर कर दें, ठीक है, लाइक कर दें, शेयर कर दें, आप लोगों के बेनिफिट के लिए क्लासेस लगाई जा रही हैं, कर दें। अगले क्वेश्चन पर आते हैं कि which of the following is a rich source of vitamin B twelve. निम्नलिखित में से विटामिन बी वन प्रचुर मात्रा में किस में पाया जाता है? काजू है, मिल्क है, एप्पल है, वाटरमेलन है। तो बताइए विटामिन बी वन बहुत अच्छी, बी वन नहीं बी ट्वेल्व होगा ये, बी ट्वेल्व, यहाँ पर बी ट्वेल्व है तो बी ट्वेल्व होगा, ठीक है। किस में पाया जाता है? तो बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है विटामिन बी ट्वेल्व। वो किस में पाया जाता है? वो पाया जाता है आपके मिल्क में, दूध में, ठीक है। बी ट्वेल्व की अगर बात करें, इसका केमिकल नेम क्या है? साइनो कोबाल, कोबालमिन, साइनोकोबालमिन, कोबाल्ट की मात्रा पाई जाती है, साइनोकोबालमिन इसको बोला जाता है। किसकी बात कर रहे हैं हम? विटामिन बी ट्वेल्व की, जो कि किसमें पाया जाता है? मिल्क में पाया जाता है। समझ रहे हैं ना? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ECG is used to detect the functioning of. ECG का प्रयोग किसके कार्य का पता लगाने के लिए किया जाता है? हृदय है, फुफ्फुस है, वृक्क है, मस्तिष्क है। तो बताइए क्या सही आंसर रहेगा? ईईजी, ईईजी है ये, ईईजी, एक ईसीजी होता है, ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है, वो वो हार्ट के लिए होता है, ठीक है, हार्ट के लिए होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ये है ईईजी, ठीक है, ईईजी क्या बोलते हैं इसको? Electro, electro encephalography, E N C E P T H A L M O, encephalography ये बोला जाता है। किसको बोला जाता है? ईईजी को बोला जाता है। किसके लिए होता है? मस्तिष्क, ब्रेन के लिए होता है, ठीक है, ब्रेन के परीक्षण के लिए, फंक्शनिंग के लिए, किस तरह से काम कर रहा है आपका ब्रेन, उसके लिए करते हैं EEG. Xerophthalmia is a deficiency disease cause by lack of. Xerophthalmia एक हीनताजन्य रोग है, ये किसकी कमी के कारण होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या फिर विटामिन डी? बताइए।
राइट आंसर है विटामिन ए। ठीक है, जरप्थैल्मिया एक हीनता जनित रोग है, कहाँ पर होता है? आईज में होता है। हमारे आईज में, आईज में क्या होता है? आईज में होता है जरप्थैल्मिया। ठीक है, जो कॉर्निया होता है आईज में हमारे कॉर्निया होता है, उसकी सेल्स जो होती हैं सूखने लगती हैं इस बीमारी में। ठीक है, चलिए, Process of digestion is help by, पाचन प्रक्रम में किससे सहायता मिलती है? एंजाइम है, हार्मोन है, खनिज है, विटामिन है, तो बताइए क्या रहेगा सही विकल्प? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर हमारे एंजाइम। ठीक है, एंजाइम क्या होते हैं? पाचन, डाइजेस्ट करने का काम करते हैं एंजाइम। ठीक है, जो कि एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है और जो केमिकल अभिक्रिया को कई गुना तक बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो एंजाइम हमारे राइट आंसर रहेगा यहाँ पर इस क्वेश्चन का। आगे बढ़ते हैं, जल वसा और विभिन्न उपचयी अपशिष्ट कैटाबॉलिक वेस्ट का उत्सर्जन किसके द्वारा किया जाता है? Which is the organ that excretes water, fat and various catabolic waste. ठीक है, किडनी है, स्किन है, स्प्लीन है, सलिवरी ग्लैंड्स है, तो बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? तो राइट आंसर, जितनी वेस्ट होती है उसको उत्सर्जन करने का काम करती है हमारी किडनी। ठीक है, किडनी, वृक्क इसको बोला जाता है, गुर्दा भी बोला जाता है। ठीक है, चलिए यहाँ पर हमारे 25 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, हाफ क्लास हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। 50 क्वेश्चन कराऊंगा पूरे कंप्लीट, जुड़े रहें लास्ट तक और चेक करते रहें कि कितने क्वेश्चन आप सही कर पा रहे हैं यहाँ पर। The animal which uses sound as its eyes is, ध्वनि को आंखों के रूप में प्रयोग करने वाला प्राणी कौन सा है? डॉग है, कैट है, स्नेक है, बैट है। दोस्त लोग बड़े शेखी मारते होंगे कि मेरा साइंस इतना बढ़िया है, मेरी जीके इतनी बढ़िया है। उनसे बोलो कि इस क्लास में आके अपने आप को चेक करके बताएं, बता कितने सही हैं, कितने सही कर सकता है तू, बता, है ना। होते हैं ना दोस्त लोगों की बड़ी शेखी मारते हैं कि अरे मेरी जीके बहुत ज़बरदस्त है या मेरी General Science बहुत ज़बरदस्त है। तो यहाँ पता चल जाएगा कि किसने कितना पढ़ रखा है, और जिन्होंने नहीं पढ़ रखा उनकी तैयारी भी अच्छी खासी हो जाएगी। बैट यानी कि चमगादड़, ठीक है, जो कि ध्वनि को आंखों के रूप में प्रयोग करने का काम करते हैं। आगे बढ़ते हैं, Ginger is a stem and not a root because, अदरक एक जड़ नहीं है, तना है, क्योंकि कल मैंने स्टेम के बारे में बताया था, अदरक जो कि क्या है, एक मॉडिफाई, कौन सा मॉडिफि-, मॉडिफिकेशन है, अंडरग्राउंड मॉडिफिकेशन है। अंडरग्राउंड मॉडिफिकेशन के अंतर्गत आता है अदरक भी, ठीक है। तो इसमें क्यों, क्योंकि it has nodes and internodes, क्योंकि इसमें गांठें और पूरियाँ होती हैं, इसमें गांठ और पूरियाँ होंगी तो वो क्या होगा, वो तो स्टेम होगा, स्टेम होगा ना।
भाई रूट्स, रूट्स होंगी, रूट्स सी होती है ना वो, वो तो जड़ होती हैं, तो वो थोड़ी ना होती है। इसमें नो, गो, इसमें नोड्स होते हैं, इंटरनोड्स होते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, स्टेम हो जाएगा। Milk is not considered a balance diet nowadays because of the absence of. आजकल दूध को संतुलित आहार नहीं माना जाता क्योंकि इसमें किस चीज़ की कमी होती है, किस चीज़ की कमी होती है बच्चों बताओ। मैग्नीशियम विटामिन डी है, आयरन विटामिन सी है, कैल्शियम विटामिन सी है, आयरन विटामिन ए है, बताइए। तो सही विकल्प क्या होगा इसका, आयरन एंड विटामिन सी। ठीक है, second option iron and vitamin C बिल्कुल राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। आगे बढ़ते हैं। ELISA test is employed to diagnose. ELISA परीक्षण किसके निदान के लिए किया जाता है? पोलियो वायरस है, एड्स एंटीबॉडीज है, ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरियम है, कैंसर है। बताइए क्या सही आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। अगर आप ये कहोगे ना तो आने वाले डेज में मैं टॉपिक वाइज भी एमसीक्यू करा दूंगा, टॉपिक वाइज। बस वही है कि आपका रेस्पॉन्स मिलता रहना चाहिए। मतलब टॉपिक वाइज समझ रहे हैं ना कि मान लीजिए हम पाचन तंत्र पढ़ रहे हैं तो पाचन तंत्र से टॉप फिफ्टी क्वेश्चन, ठीक है। अगर हम, अगर हम ब्लड के बारे में पढ़ रहे हैं, ब्लड सर्कुलेशन पढ़ रहे हैं, रक्त परिसंचरण तंत्र पढ़ रहे हैं, ये नर्वस सिस्टम पढ़ रहे हैं, तो वहाँ से फिफ्टी क्वेश्चन मैं आपको कंप्लीट करा दूँ, ठीक है। तो वो भी आपको कराया जा सकता है, बट आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इन क्लासेस को कितना सीरियसली लेते हैं और कितना बेहतर आप हमें सजेशन दे पाते हैं। एलिसा परीक्षण किसके निदान के लिए होता है? तो वो होता है, किसके लिए होता है? AIDS antibodies, acquired immunodeficiency syndrome, जिसको एड्स को बोला जाता है। एलिसा की फुल फॉर्म क्या है? Enzyme, enzyme linked immunosorbent, immunosorbent assay, ठीक है। ये फुल फॉर्म है किसकी? एलिसा की, जो एलिसा टेस्ट किया जाता है और वो किया जाता है एड्स के लिए। Which of the following is known as knows known an anti sorry an body builder. निम्नलिखित में से देह निर्माता कौन है? प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, विटामिन है, वसा है। बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? तो यहाँ पर जो सही विकल्प है वो रहेगा हमारा प्रोटीन। प्रोटीन को कहा जाता है देह निर्माता, बॉडी बिल्डिंग के लिए बोलते हैं ना प्रोटीन खा लो भाई, प्रोटीन खा लो। जिम में जाते हैं तो जिम ट्रेनर बोलता है भाई प्रोटीन खाओ। Which of the following test helps in diagnosis of cancer? Cancer के निदान में निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण सहायता करता है? यूरिन टेस्ट है, ब्लड टेस्ट है, बायोप्सी है, एक्सरे है। तो बताइए क्या सही आंसर रहेगा? सही आंसर है इसका बायोप्सी। बायोप्सी करते हैं जीवोती परीक्षा, जीवोती परीक्षा हिंदी में बोलते हैं बायोप्सी को, जो हमारे आ, उस पार्ट का निरीक्षण करती है जहां पर प्रॉब्लम है, ठीक है, जहां डिजीज है। एक होती है ऑटोप्सी जो पूरी होल बॉडी की की जाती है ऑटोप्सी, ठीक है।
कब करते हैं ऑटोप्सी? ऑटोप्सी करते हैं जब पोस्टमार्टम किया जाता है, ठीक है, मौत के कारणों का पता लगाया जाता है कि कैसे इसकी मृत्यु हुई। During dehydration what is the substance that is usually lost by the body? निर्जलीकरण के दौरान आमतौर पर शरीर से किस पदार्थ की हानि होती है बच्चों? शुगर है, सोडियम क्लोराइड है, कैल्शियम फॉस्फेट है, पोटेशियम क्लोराइड है। क्या सही विकल्प रहेगा? सही विकल्प रहेगा इसका सोडियम क्लोराइड, NaCl। NaCl जो हमारा साधारण नमक होता है, टाटा नमक, ठीक है, वो NaCl जो है वो क्या करता है, वो उसी की हानि हो जाती है बॉडी के अंदर, डिहाइड्रेशन हो जाता है। तो ठीक है, ध्यान रखेंगे। वाटर का इसमें बहुत बड़ा अहम रो, रोल होता है भाई। पानी की तो कमी हो जाती है हमारी बॉडी में, पानी तो हमारी बॉडी में वैसे कम होता है, ठीक है, और क्या क्या उसमें हानि होती है? सोडियम क्लोराइड की हानि हो जाती है। तो जब भी सलाह दी जाती है डिहाइड्रेशन में, या तो ओ आर एस खा लो, O R S P low, sorry oral rehydration solution, ठीक है, ओ आर एस लेने की सलाह दी जाती है, या फिर नींबू पानी नमक मिलाकर उसमें पीने की सलाह दी जाती है ताकि डिहाइड्रेशन को ख़त्म किया जा सके। The causative organism of dengue fever is, dengue ज्वर का कारण क्या है? फंगस है, बैक्टीरिया है, प्रोटोजोआ है या फिर वायरस है? बताइए क्या सही विकल्प रहेगा इस क्वेश्चन का? बताया आंसर वायरस रहेगा, ठीक है, वायरस। डेंगू जो होता है वायरस, वायरस जनित, विषाणु जनित, ठीक है, विषाणु द्वारा फैलने वाला रोग है, ठीक है, एडिस एजिप्टी मच्छर के काटने से फैलता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Which of the following is a considered to be the best cholesterol? निम्नलिखित में से किसको उत्तम कोलेस्ट्रॉल माना जाता है? वी एल डी एल है, एल डी एल है, एच डी एल है, ठीक है, ट्राइग्लिसराइड है। तो बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? तो सही विकल्प है एच डी एल, ठीक है, जिसको बोलते हैं high density, high density lipoprotein. क्या बोलते हैं? लिपोप्रोटीन, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन इसको बोला जाता है। किसको बोलते हैं हम? एच डी एल को, समझ रहे हैं ना, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
कोलेस्ट्रॉल ऐसा नहीं कि सारे ही बेकार होते हैं, कुछ अच्छे टाइप के कोलेस्ट्रॉल होते हैं। तो यहाँ पर जो हमने बात की थी ना एचडीएल की, वो high protein high density lipoprotein, वो जो होगा वो उत्तम क्वालिटी का होगा। Thalassemia is a hereditary disease it affect. Thalassemia एक अनुवांशिक बीमारी है, ये किसके, किसको प्रभावित करती है? थैलेसीमिया, थैलेसीमिया किसको प्रभावित करती है? ब्लड है, स्प्लीन है, लंग्स है, हार्ट है। क्या राइट आंसर रहेगा? ब्लड। ठीक है, first option blood right answer रहेगा। आगे बढ़ते हैं। Which of the following represent a food chain involving a producer, a vegetarian and a non vegetarian. निम्नलिखित में से एक उत्पादक, एक शाकाहारी और एक मांसाहारी को दर्शाने वाली उपयुक्त आहार श्रृंखला कौन सी है? तो क्या राइट आंसर रहेगा? प्लांट, रबड़, टाइगर। ठीक है, क्या रहेगा? प्लांट, रबड़, टाइगर। ठीक है, सॉरी रबड़ नहीं है, रैबिट है ये, रैबिट खरगोश, मेरा ध्यान थोड़ा सा भटक गया था। पादप, खरगोश, बाघ। ठीक है, प्लांट है, प्लांट को कौन खाता है? रैबिट, और रैबिट को कौन खाता है? टाइगर। ठीक है, ये है आहार श्रृंखला। Which of the following makes the skin layer impervious to water? निम्नलिखित में से कौन सा द्रव्य त्वचा की परत को, परत को जल के लिए अभेद बनाता है? ठीक है, जो वाटर प्रूफ बैरियर प्रोवाइड कराता है हमारी स्किन को, ठीक है, वो क्या होता है? तो उसको बोला जाता है, क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है क्रिएटिन। क्या होगा? थर्ड ऑप्शन राइट आंसर है, क्रिएटिन। ठीक है, चलिए, Which of the following is correlated with blood pressure? निम्नलिखित में से किसका सह संबंध रक्तचाप से है? किसका संबंध है रक्तचाप से? ठीक है, वो बताइए। तो राइट आंसर क्या रहेगा? एड्रेनल। क्या बोलते हैं उसको? एड्रेनल यानी कि अधिवृक्क। ठीक है, सह संबंध किससे है? रक्तचाप से। लाइक और शेयर नहीं रुकने चाहिए। जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया अभी तक क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया है शेयर कर दीजिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following is a correct description of tissue culture? ऊतक संवर्धन का सही वर्णन निम्नलिखित में से कौन सा है?
तो राइट आंसर रहेगा इसका third, science of cultivating animal tissues in artificial medium, ऊतक, पशु ऊतक का कृत्रिम माध्यम में संवर्धन करने का विज्ञान। ठीक है, science of cultivating animal tissue in artificial medium. ठीक है, तो ये रहेगा हमारा सही विकल्प, थर्ड ऑप्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Study of field crops is called, क्षेत्र फसलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? पोमोलॉजी, एग्रोनॉमी, ओलोरिकल्चर, फ्लोरिकल्चर। ठीक है, बताइए क्या सही आंसर रहेगा? Study of field crops is called, क्षेत्र फसलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? उसको बोलते हैं एग्रोनॉमी। ठीक है, क्षेत्र फसलों का जो अध्ययन होता है एग्रोनॉमी, और फलों का जो उत्पादन किया जाता है, फलों की जो खेती होती है वो पोमोलॉजी कहलाती है। ओलोरिकल्चर के अंतर्गत हम क्या करते हैं, सब्जी के लिए काम आने वाले जो पौधे उगाते हैं वो हो जाता है ओलोरिकल्चर। फ्लोरिकल्चर में फूलों का अध्ययन किया जाता है, फूलों की सजावट में काम करने वाले पौधों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, समझ में आ गई ना बात। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है select the bio fertiliser in the following, निम्नलिखित में से जैव उर्वरक चुनिए। जैव जैव उर्वरक कौन सा है? आप लोगों के लिए एक चीज़ और कर रहा हूं मैं, ठीक है, अभी इस क्वेश्चन का आंसर बताइए फिर बताता हूं मैं, और केवल सीरियस स्टूडेंट के लिए है। तो राइट आंसर है algae and blue green algae, जैवाल शैवाल और नील हरित शैवाल। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट हैं जो वाकई में सीरियस हैं पढ़ने में और बिल्कुल उनका टारगेट है कि एक गवर्नमेंट जॉब निकाल लेना, ठीक है, चाहे वो एसएससी है, ठीक है, चाहे वो रेलवे है, ये स्टेट लेवल एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उन स्टूडेंट के लिए मैं एक टॉप हंड्रेड स्टूडेंट का एक बैच बना रहा हूँ, बिल्कुल फ्री, फ्री बैच, कोई चार्जेस इनसे नहीं लिया जाएगा। टॉप हंड्रेड स्टूडेंट मैं सेलेक्ट करूँगा, और वो कैसे सेलेक्ट करूँगा वो उसका एक अलग प्रोसेस रहेगा, वो प्रोसेस मैं धीरे धीरे आपको बताता रहूँगा। तो उसमें क्या होगा कि जितना भी वीडियो है, वीडियो सेशन है, आप मेरे साथ जुड़ें, मेरे वीडियो सेशन के साथ जुड़ें, जो भी मैं आपको यहाँ पर कवर कराता हूँ, मैथ कवर कराऊँगा, ठीक है, मैथ्स है, जीके है, जीएस है या रीजनिंग है, तो जो भी मैं जितना भी कवर करा पाऊँगा खुद से करा कवर कराऊंगा। और अगर मुझे किसी टीचर की भी नीड होती है तो उसको भी मैं यहाँ पर जोड़ूंगा और इस पूरे कंटेंट को आपको तैयार कराऊंगा। साथ ही सभी कंटेंट को आपको पीडीएफ फॉर्मेट में दिया जाएगा, पीडीएफ में पीडीएफ में दिया जाएगा। साथ ही आपको क्या दिया जाएगा यहाँ पर, पीडीएफ के साथ साथ आपको हैंड रिटन नोट्स, हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे। साथ ही आपको क्या दिया जाएगा, बुक्स वगैरह होती हैं कि सर हमारे पास बुक्स नहीं है, तो उनको बुक्स की पीडीएफ फॉर्मेट में उनको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो किसी भी तरीके से कोई भी कहीं भी कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर किसी भी तरह से मैं नहीं मानता कि वो पीछे रह जाए। तो मुझे टॉप हंड्रेड स्टूडेंट चाहिए। बस मेरा स्वार्थ यहाँ पर क्या है कि मैं ये चाहता हूँ कि जब वो सेलेक्ट हो, सिलेक्शन हो, मान लीजिए एसएससी में सिलेक्शन हो, तो मैं भी खड़ा होकर कह सकूं कि मैंने एसएससी के अंदर सौ बच्चों को अपने, अपने खुद के बैच के सौ बच्चों को सेलेक्ट कराया है, है ना। तो मुझे ऐसे डेडिकेटेड, ऐसे ईमानदार, डेडिकेटेड, हार्ड वर्किंग स्टूडेंट चाहिए जो किसी भी समय में किसी भी एग्जाम की परिस्थिति में तुरंत तब्दीली ला सकते हैं। तो वो डेडिकेटेड पर्सन अगर जुड़ते हैं तो मैं बिल्कुल उनको टॉप हंड्रेड का एक बैच बनाकर चल रहा हूं। तो अब उसके लिए क्या करना होगा, बहुत सारी भीड़ आएगी, तो मैंने एक लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, अभी आप उस पर क्लिक कीजिए और उसको ज्वाइन करके वापस क्लास में आना है, ये नहीं कि वहीं रुक जाना है, फिर वरना पता नहीं लगेगा कि क्या करना है। तो उसको लिंक को क्लिक कर लीजिए, लिंक को क्लिक करने के बाद वापस मेरे पास आइए, ठीक है, आगे का प्रोसेस मैं बताता हूँ। हाँ, अब आपने ये नहीं है कि आपने उस लिंक पर क्लिक कर लिया और आप ग्रुप में ज्वाइन हो गए तो आप उस टॉप हंड्रेड के बैच में आ जाएंगे, नहीं। अब यहीं तो मैं आपका डेडिकेशन देखूंगा कि आप कितने ईमानदार हैं अपने पढ़ाई के प्रति। ऐरा गहरा नत्थू खैरा किसी को थोड़ी ना शामिल कर लिया जाएगा वहां पर। भाई फ्री बैच है, फ्री बैच है, कोई पैसा लेकर ले करा रहा होता तो भैया आ जाओ, भैया मेरा पाँच सौ रुपये का कोर्स है, हज़ार रुपये का कोर्स है, आओ, जो हज़ार रुपये दे देगा, पाँच सौ रुपये दे देगा, जो भी उसकी कीमत है, और वो बैच में शामिल हो जाएगा, बैठो, है ना। ऐसा नहीं है, फ्री बैच है। तो टॉप हंड्रेड हार्ड वर्किंग स्टूडेंट चाहिए जो पढ़ाई करने में एकदम, सर आप हमें बताते रहो ये ये चीज़ें करनी है, हमें बस पाथ रास्ता आप दिखाते रहो, हमें आगे बढ़ना है, है ना। आप हमारे द्रोणाचार्य, यानी कि मैं आपका द्रोणाचार्य और आप सब मेरे वॉरियर्स, ठीक है, समझ में आ रही है ना बात। तो जुड़े मेरे साथ और उस ग्रुप के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं, और ग्रुप ज्वाइन कर लिया होगा बच्चों ने, आ जाओ, जो रुक गए हैं तो वो भी आ जाएं, आगे बढ़ते हैं। Camel is a desert animal that can live without water for many days because, ऊंट मरुस्थल का जानवर है जो कई दिनों तक पानी में रह सकता है क्योंकि, तो इसका राइट आंसर फोर्थ ऑप्शन रहेगा, ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि इसे पानी की ज़रूरत नहीं होगी। पानी की ज़रूरत क्यों नहीं होगी? क्योंकि वसा के ऑक्सीजन के द्वारा शरीर में पानी बन भी जाता है, और क्या होता है उसके जठर के ल्यूमेन की भित्तियों में जलाकोश होता है, है ना, इस वजह से उसे पानी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। वो पानी आ, उसकी बॉडी में बनता रहता है, या ये कह सकते हैं कि काफ़ी टाइम तक स्टोर्ड रखा जा सकता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा ध्यान रखेंगे। Which of these components of the blood is responsible for clotting? रक्त के स्कंदन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा घटक उत्तरदायी है? ये क्वेश्चन कल भी आया था क्लोटिंग से रिलेटेड, जहां पर मैंने सर्कुलेशन और क्लोटिंग दोनों का डिफरेंस बताया था। स्कंदन की बात कर रहे हैं, क्लोटिंग की बात कर रहे हैं, तो राइट आंसर क्या रहेगा? प्लेटलेट्स। ठीक है, fourth option platelets right answer रहेगा। सही बच्चे आ गए टेलीग्राम को ज्वाइन करके, चले बहुत बढ़िया। जिन बच्चों ने टेलीग्राम को ज्वाइन कर लिया, आप मेरी बात सुनो, वहां पर मैं आज आपके लिए टेन पीडीएफ शेयर करने जा रहा हूं। ठीक है, टेन पीडीएफ शेयर करने जा रहा हूं। तो वहां पर अब आपको करना क्या है, टेन पीडीएफ में क्या होगा, फाइव पीडीएफ रहेंगी आपकी General Science की और फाइव पीडीएफ रहेंगी General Awareness की। तो कुल मिलाकर वहां पर चार सौ क्वेश्चन मैं आपको वहां पर प्रोवाइड करा रहा हूं। ठीक है, तो आपको करना क्या है वहां पर कि उन क्वेश्चंस को रीड करना, अच्छे से तैयार करना, उन्हीं के बेस पे आगे आने वाले डेज में हम आपकी परीक्षा लेंगे, टेस्ट लेंगे और उसी हिसाब से आगे, आगे आपको तैयार करके चलेंगे। उसी में आप देखेंगे कि उसी से जुड़ा हुआ एक दूसरा ग्रुप है जिसमें डिस्कस नीचे लिखा हुआ होगा। मैंने आपको चैनल में एंटर कराया है। चैनल में जाने पर क्या होता है कि आप, मैं जो शेयर करूंगा वो आप देख पाएंगे, आप वहां पर कुछ शेयर नहीं कर पाएंगे। लेकिन जो डिस्कस का ऑप्शन है, जब वहां क्लिक करेंगे तो आप क्या करेंगे, आप एंटर कर जाएंगे एक दूसरे ओपन ग्रुप में, वहां पर आप कुछ भी बात शेयर कर सकते हैं। तो चार सौ सवालों में आपको किसी भी सवाल में कोई भी डाउट है कि इसका आंसर गलत दे रखा है, इसमें प्रॉब्लम है, तो आप मुझे शेयर कीजिए तुरंत के तुरंत। ठीक है, तो दो तीन घंटे लग जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको करो। और जो डेडिकेटेड पर्सन होगा, जो रिजल्ट लेकर आएगा मेरे लिए, उसको मैं ग्रुप में रखूंगा, वरना आउट कर दूंगा। मुझे पढ़ने वाले स्टूडेंट चाहिए, मुझे भीड़ नहीं चाहिए। ठीक है, समझ में आ रही है ना बात? रेगुलर क्लासेस लेगा वही स्टूडेंट ग्रुप में आगे भी जुड़ा रहेगा। वहीं पर हम पीडीएफ वगैरह सारा कंटेंट, पेड कंटेंट भी बहुत सारा मेरे पास है जो मैंने पेड क्लासेस में पहले बच्चों को प्रोवाइड कराया, वो भी सब यहाँ पर फ्री प्रोवाइड करा कर चलूँगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, founder of homeopathy is. Homeopathy के संस्थापक कौन है? संस्थापक महोदय कौन है होम्योपैथी के, बताइए आप जल्दी से जरा। तो राइट आंसर है सैमुअल होहेमॉन। क्या राइट आंसर है? सैमुअल होहेमॉन। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, in the process of dialysis used and patient with affected kidneys the phenomena involved is. खराब गुर्दों वाले रोगियों पर प्रयुक्त डायलिसिस प्रक्रिया किस तथ्य सिद्धांत पर काम करती है? तो क्या बोला जाता है उसको? तो राइट आंसर रहेगा ऑस्मोसिस यानी कि परासरण। ठीक है, उसको बोला जाता है परासरण यानी कि ऑस्मोसिस। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा ध्यान देंगे। Sucrose content in sugar cane decrease, गन्ने के सुक्रोज की मात्रा कम हो जाती है। कब कम हो जाती है? पढ़िए इसको ध्यान से और तब आंसर लगाना है आपको। चलिए राइट आंसर है इसका second option, if frost occurs during the period of ripening. यदि पकने की अवधि के दौरान पाला पड़ जाए, यदि पकने की अवधि के दौरान पाला पड़ जाए तो क्या होता है, गन्ने के सुक्रोज की मात्रा में कमी आ जाती है। समझ रहे हैं ना? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर हमारा, the concept of survival of the fittest was first advocated by. योग्यतम की उत्तरजीविता की संकल्पना का समर्थन सबसे पहले किसने किया था? तो राइट आंसर बताइए, डार्विन। ठीक है, सेकंड ऑप्शन डार्विन बिल्कुल ठीक आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं, Deficiency of vitamin D is children causes. Vitamin D की कमी से बच्चों में कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी, पिलेग्रा, रिकेट्स या फिर स्कर्वी? बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? विटामिन डी की कमी से बच्चों में कौन सा रोग होता है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? रिकेट्स। ठीक है, विटामिन डी की कमी से हो जाता है रिकेट्स। विटामिन डी का केमिकल नेम क्या है? कैल्सीफेरॉल। ठीक है, कैल्सीफेरॉल इसको बोला जाता है। सनलाइट से हमें विटामिन डी अच्छा खासा मिलता है। The name of the first cloned sheep was, पहली क्लोनित भेड़ का नाम क्या है? माली, डॉली, जॉली, रोली। आसान है, नाम ही अजीब से है, नाम आसान है बताना। तो पहली भेड़ थी डॉली, डॉली नाम था उसका। ठीक है, डॉली।
किसके द्वारा इसको अनुवांशिक रूप से तैयार किया गया था? Doctor Ian Wilmut, doctor Ian Wilmut, Wilmut, ठीक है, इनके द्वारा। उनके साथ कुछ और लोग भी थे, सहयोगी लोग। Next question, lac is produced by, lac किससे बनाई जाती है? एक ट्री है, इंसेक्ट है, कैट है, मस्कट है। तो बताइए क्या राइट आंसर है? तो सही विकल्प होगा इसका एक कीट, ठीक है, एक कीट होता है, एक कीड़ा होता है, ठीक है। तो चलिए ये आज के 50 एमसीक्यू क्वेश्चंस तैयार हुए। अभी टॉप 50 एमसीक्यूज के साथ इस क्लास को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो बिल्कुल जुड़ जाएं सभी स्टूडेंट इस क्लास के साथ, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। देखिए लाइक ज़रूर करना है अगर क्लास में जुड़ रहे हैं, और शेयर भी ज़रूर से करना है, क्योंकि शेयर करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे, ज़्यादा लाइक आएंगे, हमें भी मोटिवेशन मिलेगा, क्योंकि हमें भी मोटिवेशन की ज़रूरत होती है स्टूडेंट, है ना। आप तो क्लास लेते हैं, आपको मोटिवेशन हमसे मिल जाता है, बट हमें भी तो जब तक ज़्यादा बच्चे नहीं जुड़ेंगे हमें कैसे मोटिवेशन मिलेगा। तो इसलिए शेयर भी ज़रूर से करें, ठीक है। अगर आप लोगों के लिए रास्ते खोलते हैं तो डेफिनेटली आपके रास्ते खुद ब खुद खुल जाएंगे, तो इसलिए शेयर जरूर से करें। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से आज की क्लास की शुरुआत। और एज यूजुअल जैसे कि हमेशा की तरह मैं कमेंट पर ध्यान नहीं दूंगा ज़्यादा, आप अपने साइड से कमेंट में आंसर देते रहें और लास्ट में खुद से ये चेक करें कि आपने यहाँ 50 में से कितने क्वेश्चंस के राइट आंसर दिए हैं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, Aspirin is the common name of, aspirin का सामान्य नाम क्या है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको जल्दी से बताना है कि इनमें से चारों में से सही आंसर क्या होगा। एस्प्रिन का सामान्य नाम क्या है? तो राइट आंसर रहेगा बच्चों एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं हम ए एस ए, ठीक है। एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड एस्प्रिन का कॉमन नेम होगा, ठीक है। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हमारा रहेगा। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर, बहुत तेजी के साथ, बहुत जल्दी जल्दी क्वेश्चन कराऊंगा यहाँ पर मैं, ध्यान देंगे। कीटाणु शोधन के बाद पानी में उपलब्ध क्लोरीन की मात्रा को क्या कहा जाता है? The amount of chlorine available in water after disinfection is called as free chlorine, residual chlorine, free available chlorine या कंबाइंड अवेलेबल क्लोरीन। तो क्या रहेगा सही विकल्प बताइए? तो सही आंसर है इसका बी ऑप्शन रहेगा, बी ऑप्शन यानी कि अवशिष्ट क्लोरीन, ठीक है, अवशिष्ट क्लोरीन इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं बहुत तेजी के साथ।
क्वेश्चन ये है कि which of the largest organ in human being, मनुष्य के शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? ठीक है, सबसे बड़ा पार्ट पूछा है, ह्यूमन ऑर्गन पूछा है, ठीक है, तो राइट आंसर क्या रहेगा? स्किन है, लार्ज इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, लिवर है, तो सही आंसर आएगा इसका स्किन रहेगा। ठीक है, अगर स्किन ऑप्शन में नहीं होगा तो बच्चों तब लीवर आप लगाकर चलेंगे। लीवर लार्जेस्ट, लार्जेस्ट ग्लैंड भी है। ठीक है, तो लार्जेस्ट अगर ग्लैंड पूछा जाता है तो आप लगाकर चलेंगे आंसर, ठीक है, तो आप लगाकर चलेंगे आंसर लीवर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है डायबिटीज is caused by, मधुमेह किसके कारण होता है? एक्सेस ऑफ इंसुलिन, इंसुलिन की अधिकता के कारण, low production of insulin, insulin के कम उत्पादन के कारण, मेल फंक्शन ऑफ लिवर या फिर हायर प्रोडक्शन ऑफ बिलीरुबिन। तो राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा इसका low production of insulin. Insulin के कम उत्पादन के कारण क्या होता है? मधुमेह या डायबिटीज या फिर जिसको शुगर बोलते हैं आप सामान्य भाषा में, शुगर की बीमारी हो जाती है। ठीक है, इंसुलिन में कौन सी धातु पाई जाती है? तो ये सवाल पूछा जाता है, जिंक पाया जाता है। ठीक है, जस्ता जिसको हम हिंदी में बोलते हैं वो पाया जाता है इंसुलिन में। समझ रहे हैं ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। The process of producing energy in plant is known as, पौधों में ऊर्जा उत्पादन की प्रक्रिया को किसके रूप में जाना जाता है? एब्सॉर्प्शन है, रिडक्शन है, फोटोसिंथेसिस है, ट्रांसपिरेशन है। तो बताइए क्या सही विकल्प रहेगा इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा? पौधों में ऊर्जा उत्पादन की प्रक्रिया को जाना जाता है, किस नाम से जानते हैं उसको? फोटोसिंथेसिस। ठीक है, फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण, क्या जहां पर सनलाइट, जो पौधे की पत्तियां होती हैं वो सनलाइट को क्या करती हैं, किसमें, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने का काम करती है, केमिकल एनर्जी में। समझ रहे हैं ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि ringworm is a disease caused by, दाद किसके कारण होने वाली एक बीमारी है? दाद जो होता है वो कैसे होता है? फंगी है, कवक से होता है, बैक्टीरिया से होता है, वायरस से होता है या फिर फ्लाइज से होता है। तो दाद जो होता है वो फंगी, कवक के द्वारा होने वाली बीमारी है। ठीक है, कवक से होती है। और क्या नाम है उसका? ट्राइकोफाइटन रुब्रम, ट्राइकोफाइटन नाम का फंगस होता है, उसके कारण ये दाद की बीमारी होती है, याद रखेंगे। सेवन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, weight of our body is mostly made of, हमारे शरीर का वजन अधिकतर किससे बना हुआ है? From bones, parts of body, parts of skin, from water. हड्डी है या शरीर के अंग है, त्वचा के अंग है या फिर पानी। तो मैक्सिमम जो पार्ट है बॉडी का, जो वेट होता है मैक्सिमम जो होता है वो होता है वाटर। पूरे ह्यूमन बॉडी की बात करें तो करीब करीब अप्रोक्स 65% उसमें वाटर पाया जाता है। जो इन्फेंट होते हैं, जो नवजात शिशु होते हैं, उसमें 75 से 80% तक के तकरीबन पाया जाता है परसेंटेज। ठीक है, चलिए Who is known as father of taxonomy, वर्गीकरण विज्ञान के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? एंगलर है, एरिस्टोटल है, लीनियस है या फिर नन। बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। फादर ऑफ टेक्सोनोमी, तो सही आंसर है कार्ल लीनियस, सी ऑप्शन रहेगा। कार्ल, नाम है इनका पूरा कार्ल लीनियस, ठीक है, इन्हें ही वर्गीकरण विज्ञान के फादर ऑफ टेक्सोनोमी बोला जाता है। Which of the following are longest cell in human body? निम्नलिखित में से क्या मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है? पैनक्रिएटिक सेल्स है, एपिथेलियल सेल्स है, नर्व सेल्स है, एपिडर्मल सेल्स हैं। ठीक है, तो कौन सी सबसे लंबी सेल्स है बताइए? राइट आंसर है नर्व सेल्स, तंत्रिका कोशिकाएं। ठीक है, मानव शरीर की जो सबसे लंबी सेल्स हैं वो होती हैं आपकी नर्व सेल्स यानी कि तंत्रिका कोशिकाएं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने टेन नंबर क्वेश्चन है, who is father, who is known as the father of green revolution? हरित क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? हरित क्रांति के जनक के रूप में इनमें से किसको जाना जाता है? डॉक्टर रॉबर्ट न्यूक्लियस है, डॉक्टर इयान वुलमुट है, डॉक्टर एनी बोरलॉन्ग है या फिर डॉक्टर जेसी बोस। तो बताइए सही विकल्प क्या रहेगा? तो सही विकल्प रहेगा डॉक्टर एनी बोरलॉन्ग, ठीक है, जिन्हें हरित क्रांति फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन जाना जाता है। और भारत के अंदर जो ग्रीन रेवोल्यूशन यानी कि हरित क्रांति का जो सबसे बड़ा इफेक्ट देखा गया था वो वीट पर देखा गया था, गेहूं पर देखा गया था। किस पर देखा गया था? गेहूं पर सबसे ज़्यादा इसका इफेक्ट पड़ा था। ठीक है, उसके बाद हम बात करें राइस की, चावल पर भी इसका अच्छा खासा इफेक्ट देखने को मिला था, लेकिन सबसे ज़्यादा गेहूं पर इसका असर देखने को मिला। Mendel is known as, Mendel को किस रूप में जाना जाता है? Father of physiology, father of geology, father of genetics, father of biology. Mendel को इनमें से किसके रूप में जाना जाता है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? C option, father of genetics, अनुवांशिकी का पिता। ठीक है, ग्रेगर जॉन मेंडल, इनका पूरा नाम ग्रेगर जॉन मेंडल। ठीक है, तो father of genetics right answer रहेगा। The largest gland of the human body is, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, अभी मैंने जिक्र किया था, ग्लैंड करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो डेफिनेटली आप उसको तैयार करके चलें। ठीक है, और जैसा कि बोला मैंने, और वो देखिए क्वेश्चन आ गया यहाँ पर, तो पेनक्रियाज है, थायराइड है, लार्ज इंटेस्टाइन है, लीवर है। तो बताइए कि क्या सही विकल्प रहेगा, क्या सही आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का? तो सही आंसर है इसका लीवर। ठीक है, लीवर रहेगा largest gland.
अगर सेकेंड लार्जेस्ट पूछा जाए, which is the second largest gland of human body, मानव शरीर की दूसरे सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो वो लिवर है, लार्ज इंटेस्टाइन है, थ्रोक्स है या फिर पेनक्रियाज है। तो बताइए कि सही विकल्प यहाँ पर क्या रहेगा। चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए गए हैं, तो यहाँ पर सही आंसर रहेगा इसका पेनक्रियाज। क्या राइट आंसर रहेगा? पेनक्रियाज, ठीक है, pancreas second largest. First largest वो हो गया आपका लिवर, और सबसे स्मॉलेस्ट छोटी ग्रंथि तो होती है पिट्यूटरी, पिट्यूटरी जिसको हम पीयूष ग्रंथि बोलते हैं, मास्टर ग्लैंड होती है, ठीक है, मास्टर ग्लैंड के नाम से इसको जाना जाता है। किसको? सबसे छोटी जो ग्लैंड होती है, मस्तिष्क में पाई जाती है, ब्रेन में पाई जाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The disease beriberi is caused due to the deficiency of which of the following? निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण बेरी बेरी रोग होता है? Vitamin B two, vitamin B one, vitamin B twelve या फिर विटामिन ई। तो क्या सही आंसर है? बेरी बेरी रोग बड़ा सुना है विटामिन बी से होता है, लेकिन विटामिन बी भी तो बहुत सारा है, पूरा कॉम्प्लेक्स है बी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो वहां पर विटामिन कौन सा है? तो विटामिन सही आंसर रहेगा vitamin B one, vitamin B one जिसको बोलते हैं हम थाइमीन। क्या बोलते हैं? थाइमीन, थाइमीन बोला जाता है इसको। इसका केमिकल नेम पूछा जाए कि विटामिन बी का केमिकल नेम क्या है, तो याद रखेंगे क्या राइट आंसर रहेगा थाइमीन, है ना। चलिए सवाल है कि एक रंगीन टीवी में प्रयुक्त प्राथमिक रंग है, the primary colours used in a colour TV are, ठीक है। कौन कौन से कलर होते हैं एक रंगीन टीवी में जो प्राइमरी कलर होते हैं, तो कौन से होते हैं? R G B, red green blue. तो रेड ग्रीन ब्लू कौन सा ऑप्शन है? सी ऑप्शन, ठीक है, red green blue, R G B. R G B से याद रखेंगे, बिल्कुल आपको याद रहेगा, ठीक है, कभी भूलेंगे नहीं। वो डिस्कवर टेलीविजन, टेलीविजन की खोज किसके द्वारा की गई थी? टेलीविजन एडिसन है, गैलीलियो है, बियर्ड है, फ्रैंकलिन है। बताइए कि सही विकल्प क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का। टेलीविजन के खोजकर्ता कौन है? तो वो रहेंगे कौन है? बेयर्ड। इनका पूरा नाम जे एल बेयर्ड, ठीक है, जे एल बेयर्ड के द्वारा ब्रिटेन में इसकी खोज की गई थी। किसकी खोज की गई थी? टेलीविज़न की खोज की गई थी 1926 में, 1926 में खोजा गया था, आ, इसका इन्वेंशन किया गया था टेलीविज़न का ब्रिटेन में जे एल बेयर्ड के द्वारा। चलिए ये है kerosene oil floats on water because, kerosene तेल पानी पर तैरता है क्योंकि, किस वजह से केरोसिन जो तेल होता है वो पानी के ऊपर तैर जाता है, क्या वजह है उसकी? Its density is greater than the density of water, its density is less than the density of water, its density is equal to that of the density of water, या फिर नन ऑफ द अबव. किस वजह से केरोसिन तेल पानी पर तैर जाता है? तो उसकी सीधी सी वजह होती है सरफेस टेंशन, और its density is less than the density of water, इसका घनत्व जो होता है पानी के घनत्व से कम होता है, ठीक है। केरोसिन तेल का घनत्व कम होगा इसलिए वो पानी के ऊपर तैर जाएगा, पानी का घनत्व ज़्यादा होगा।
At which temperature density of water is maximum? किस तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? कौन सा टेम्परेचर होता है जिसमें पानी का जो टेम्परेचर होता है वो ज़्यादा होता है? ठीक है, तो चार ऑप्शन है, four degree centigrade, zero degree centigrade, minus four degree centigrade, minus का एट डिग्री सेंटीग्रेड। तो वो है फोर डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, पानी का घनत्व ज़्यादा होगा, जीरो से फोर डिग्री सेंटीग्रेड तक पानी का घनत्व बढ़ता है और उसके बाद फिर दस डिग्री सेंटीग्रेड तक वो कम होता है, उसके बाद कम होना शुरू हो जाता है। ठीक है, चलिए, International yoga day celebrated on which day? अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस, योग दिवस कब मनाया जाता है? अभी हाल ही में सेलिब्रेट किया गया, तो कब? 21 जून, 21 जून को मनाया जाता है। ठीक है, 21 जून को मनाया जाता है। शुरुआत कब से हुई है उसकी? 2015 से। ठीक है, तो 2015 से हर साल 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। Fathometer is use to measure, fathometer का प्रयोग किसको मापने के लिए किया जाता है, किस चीज़ के लिए किया जाता है? बारिश है, सागर की गहराई है, भूकंप है या फिर ध्वनि घनत्व है। तो किसके लिए हम फैदोमीटर का इस्तेमाल करते हैं? तो फैदोमीटर एक यंत्र इंस्ट्रूमेंट है, किसके लिए? ओशन डेप्थ, सागर की गहराई का पता लगाने के लिए। ठीक है, एक एक पढ़ते हैं हम सोनार। सोनार क्या होता है? समुद्र में डूबी हुई चीज़ों का पता लगाने के लिए, जो चीज़ डूबी हुई होती हैं, डूब जाती हैं, ठीक है, डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाने के लिए सोनार का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर बात कर रहे हैं हम फैदोमीटर की, क्या है वो? ओशन डेप्थ, सागर की गहराई का पता लगाने के लिए। Who invented rocket? Rocket का आविष्कार किसने किया था? रॉकेट का आविष्कार किसने किया? रिच के गोयल है, ई एम फोस्टर है, रॉबर्ट गोदार्ड है, जेम्स एंडरसन है। तो बताइए सही विकल्प। रॉकेट जो है, अभी आप जो देखते हैं आसमान में उड़ता हुआ देखते हैं ना रॉकेट, तो रॉकेट जो होता है उस रॉकेट का इन्वेंशन किसके द्वारा किया गया था? ट्वेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, बीस क्वेश्चन कंप्लीट करा चुका हूँ, पचास क्वेश्चन पूरे कराने हैं, तो जुड़े रहें। और जैसा कि मैं बता रहा हूँ कि बिल्कुल अपने आप को चेक करके चलें, चेक करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। तो बिल्कुल चेक ज़रूर से करें और साथ ही लाइक और शेयर ज़रूर से करें। लाइक और शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लाइक करके चलें और शेयर करके चलें। ठीक है, हम प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा कर लेते हैं, लेकिन प्रिपरेशन करने के साथ हमें यही नहीं पता होता हमें क्या पता है क्या नहीं पता है। तो एग्जाम से जाने से पहले आपको पता होना चाहिए। तो पचास क्वेश्चन की सीरीज चला रहा हूँ, खुद को नॉलेज को चेक कीजिए, अगर नहीं तैयार है तो पचास क्वेश्चन डेली यहाँ पर करा रहा हूँ, इनको तैयार करके चलिए। एक महीने में पंद्रह सौ क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे, दो महीने में तीन हज़ार। आप खुद समझ सकते हैं कि इन क्लासेस की कितनी इंपॉर्टेंस। आने वाले डेज में अभी और भी क्लासेस लेकर आऊँगा, जैसे कि मैंने आपसे कमिट किया है कि भाई General Science कराऊंगा, स्टेटिक जीके के क्वेश्चन अलग से कराऊंगा, General Awareness अलग से कराऊंगा। तो करीब करीब डेढ़ सौ क्वेश्चन डेली कराने का कम से कम कम से कम मेरा टारगेट है। तो महीने में साढ़े चार हज़ार और दो महीने में करीब करीब नौ हज़ार क्वेश्चन हम कर जाएंगे और तीन महीने में इसी हिसाब से आगे बढ़ते चले जाएंगे। और एग्जाम से पहले एक दो बार रिवीजन भी कर लेंगे तो एक अच्छी खासी तैयारी हमारी इन क्लासेस के जरिए हो जाएगी। तो डेली चार बजे, डेली शाम को चार बजे इस General Science के सेशन के साथ ज़रूर से जुड़े। क्वेश्चन का आंसर है रॉबर्ट हचिंग गोदार्ड, इनका पूरा नाम है रॉबर्ट हचिंग गोदार्ड, ठीक है, जिन्हें क्या कहा जाता है? इन्वेंटर, इन्वेंशन किया है इन्होंने, किसका? रॉकेट का, ठीक है, रॉकेट का इन्वेंशन किया है। और पहला जो फर्स्ट लिक्विड फ्यूल रॉकेट था वो इनके द्वारा ही क्रिएट किया गया, रॉबर्ट हचिंग गोदार्ड के द्वारा। आगे आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हु इन्वेंटेड न्यूक्लियर रिएक्टर? परमाणु रिएक्टर का आविष्कार किसने किया था? एनरिको फर्मी है, अडोल्फ गैस्टन इवन फिक है, सैनफोर्ड फ्लेमिंग है, बेनॉइड फॉरेन रॉन है। तो बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? तो राइट आंसर है सैनफोर्ड फ्ले, एक मिनट, परमाणु रिएक्टर पूछ रहा तो एनरिको फर्मी राइट आंसर रहेगा, एनरिको फर्मी, ठीक है, थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है कभी कभी, ठीक है, तो एनरिको फर्मी राइट आंसर रहेगा। Enrico Fermi was an Italian American physicist and the creator of the world's first nuclear reactor, Chicago Pile First. पहला जो उन्होंने परमाणु रिएक्टर बनाया था उसका नाम था शिकागो पाइल फर्स्ट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following is a symptom of haemophilia? निम्नलिखित में से क्या हीमोफीलिया का एक लक्षण है? नाइट ब्लाइंडनेस है, नो क्लोटिंग ऑफ ब्लड है, रिकेट्स है, लॉस ऑफ हीमोग्लोबिन है। तो बताइए सही विकल्प क्या है? तो सही विकल्प है नो क्लोटिंग ऑफ ब्लड, रक्त का कोई थक्का ना होना, ठीक है, ये क्या है? हीमोफीलिया का एक लक्षण है। आगे बढ़ते हैं, रक्त का कोई थक्का नहीं जमता, लगातार ब्लड बहता रहता है। The outer most layer of skin is, त्वचा की सबसे बाहरी परत कौन सी होती है? जो सबसे बाहर की परत होती है, एपिडर्मिस है, डर्मिस है, टिश्यूज हैं, हाइपोडर्मिस है। तो बताइए सही विकल्प क्या रहेगा यहाँ पर? यहाँ पर इसका सही विकल्प क्या रहेगा? तो राइट आंसर है यहाँ पर हमारा, राइट आंसर रहेगा एपिडर्मिस। क्या राइट आंसर रहेगा? एपिडर्मिस, ठीक है, एपिडर्मिस जो कि त्वचा की सबसे बाहरी परत होती है, ठीक है, जो हमें आ, हमारे स्किन टोन जो होती है, हमारी स्किन टोन वो प्रोवाइड कराने का काम करती है, साथ ही वाटर प्रूफ एक बैरियर प्रोवाइड कराती है। कौन? एपिडर्मिस।
The colour of the star is an indication of its, star का रंग किस बात का एक संकेत है? Distance from the earth, temperature, luminosity, distance from the earth. तो स्टार का जो कलर होता है वो किस चीज़ को इंडिकेट करता है? वो इंडिकेट करता है उसके टेम्परेचर को, ठीक है। अगर ब्लू है, अगर स्टार ब्लू है तो कहा जाता है हाई टेम्परेचर है, क्या हाई टेम्परेचर है। और अगर रेड है तो बोला जाता है कि लो टेम्परेचर है। याद रखना है ये दोनों बातें, ठीक है। कभी-कभी सवाल यहाँ से ही पूछा जा सकता है कि हाई टेम्परेचर पर कौन सा कलर का स्टार होगा और लो टेम्परेचर पर कौन से कलर का स्टार बनता है। तो टेम्परेचर को इंडिकेट करता है स्टार का कलर। 25 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, है ना। आधी क्लास हो गई, आधी क्लास बाकी है। जल्दी से लाइक कर दो, जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया, शेयर जरूर से करो। Dehydration in human body is cause due to the loss of, मानव शरीर में निर्जलीकरण किस वजह से होता है, क्या कारण होता है निर्जलीकरण का? विटामिन, लवण, हार्मोन, पानी, मतलब इनमें से किस चीज़ की कमी हो जाती है तो जिससे निर्जलीकरण होता है। वाटर राइट आंसर रहेगा, पानी की कमी, ठीक है। पानी की कमी से डिहाइड्रेशन हो जाता है तो डॉक्टर कहते हैं ओ आर एस ले लो भाई, O R S. O R S क्या है? ओरल रिहाइड्रेशन, रिहाइड्रेशन, ठीक है, सॉल्यूशन, ठीक है। लगातार तीन दिन, तीसरी बार बता रहा हूँ, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, इसकी फुल फॉर्म लगातार तीसरी क्लास में, ध्यान रखना, भूल मत जाना। नींबू पानी भी ले लेते हैं, ठीक है, इसको शरबत बोलते हैं, शिकंजी। आया याद कुछ? The age of trees is determined by its, वृक्षों की आयु किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? ग्रिथ, हाइट, ग्रोथ रिंग्स, वृद्धि के छल्ले, जनरल अपीयरेंस, सामान्य दिखावट, बनावट या दिखावट जो कहते हैं, ठीक है। तो वृक्षों की आयु क्या है? तो ग्रोथ रिंग्स, ठीक है, ग्रोथ रिंग्स, वृक्षों की आयु का आ, किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? तो ग्रोथ रिंग्स, वृद्धि के जो छल्ले होते हैं, ठीक है, इस तरीके से अंदर अंदर उसमें होते हैं, ठीक है, उससे। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन ये है कि kidney disease is man is caused by the pollutant, मानव में किडनी रोग किस प्रदूषण के कारण होता है? कैडमियम, आयरन, कोबाल्ट या फिर कार्बन, ठीक है। मानव में किडनी रोग किस प्रदूषक के कारण होता है, क्या इसकी मेन वजह है, ठीक है। तो क्या राइट आंसर रहेगा? राइट आंसर है इसका, राइट आंसर रहेगा कैडमियम, ठीक है, cadmium. Principle of fuse is, fuse का क्या सिद्धांत है? Chemical effect of electricity, mechanical effect of electricity, रासायनिक नहीं होगा, यांत्रिक होगा।
Heating effect of electricity, बिजली का ताप प्रभाव। मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, बिजली का चुंबकीय प्रभाव। तो क्या सही आंसर है? हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, बिजली का ताप प्रभाव। ठीक है, तो फ्यूज का सिद्धांत होता है बिजली का ताप प्रभाव, और इसके लिए हमें कैसा, हम कैसा तार यूज करते हैं? Low melting point, low melting melting point मतलब कम टेम्परेचर पर ही वो मेल्ट हो जाए। ठीक है, low melting point, high resistance हो, लेकिन रेजिस्टेंस हाई। ठीक है, चलिए, ELISA test is employed to diagnose, ELISA परीक्षण किसके निदान करने के लिए नियोजित किया जाता है? ठीक है, किसके निदान के लिए? Polio virus, AIDS, tuberculosis bacterium या फिर कैंसर। एलिसा परीक्षण किसके निदान के लिए नियोजित किया जाता है बताइए। पीडीएफ भी डाउनलोड कर लेना, पीडीएफ बताना याद नहीं रहता है। पीडीएफ के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। लिंक कहाँ पर है? डिस्क्रिप्शन में है पीडीएफ के लिए लिंक टेलीग्राम का, उसको ज्वाइन कर लेना, इसकी पीडीएफ वहां पर मिल जाएगी। ठीक है, एलिसा परीक्षण किसके निदान के लिए नियोजित होता है? तो कौन सा है वो, किसके लिए होता है ELISA test? AIDS, acquired immuno deficiency syndrome, AIDS की फुल फॉर्म, एलिसा की full form enzyme linked immunosorbent assay. ठीक है, चलिए तीस क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं हमारे। बढ़ते हैं आगे, बीस क्वेश्चन अभी और कराने हैं, जुड़े रहें अंत तक। अगर ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हो, कुछ बनना चाहते हो तो जुड़ जाओ इस चैनल के साथ, इन क्लासेस के साथ। वो पढ़ा दूंगा जो एग्जाम में पूछा जाएगा, आलतू फालतू चीज़ें कराने का मुझे ना शौक है ना कभी कराता हूँ। ठीक है, वो पढ़ा दूंगा जो एग्जाम में पूछा जाएगा। Which among the following elements increase the absorption of water and calcium is in plant? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों में पानी और कैल्शियम का अवशोषण बढ़ाता है बताइए। मैग्नीज है, बोरॉन है, कॉपर है, मॉलिब्डेनम है। राइट आंसर क्या रहेगा? बोरॉन। राइट आंसर क्या रहेगा? बोरॉन। ठीक है, पौधों में पानी और कैल्शियम के अवशोषण को एब्जॉर्प्शन को बढ़ाने का काम करता है बोरॉन। इन क्लासेस के साथ जुड़कर कुछ सीख के ही जाओगे, टाइम पास क्लास नहीं है, कुछ सीख कर जाओगे यहाँ से आप। Our bones and teeth are generally made of, हमारी हड्डी और दांत आमतौर पर किससे बनते हैं? Tricalcium phosphate, fluoropatite, chlorapatite, hydrolith.
तो क्या राइट आंसर आएगा? Tri calcium phosphate, tri calcium phosphate, ठीक है, जो हमारे हड्डी और दांत आमतौर पर बने होते हैं, ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट। इसका फॉर्मूला कितना क्या होता है? C A three P O four और ये ट्वाइस। ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट का केमिकल फॉर्मूला याद रखो, कहीं कहीं पूछा जा सकता है कि ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट का केमिकल फॉर्मूला क्या है, तो वो भी आप बता देंगे, क्योंकि अब मैंने आपको करा दिया है। रिवीजन जरूर मारा करो, रिवीजन के लिए पीडीएफ डाउनलोड करते रहना, रिवीजन करते रहना। वीडियो से भी रिवीजन कर सकते हो, पीडीएफ से भी रिवीजन कर सकते हो। Curd making is an ancient biotechnological process involving, दही बनाना एक प्राचीन बायोटेक्नोलॉजिकल प्रक्रिया है जिसमें शामिल है बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, प्रोटोजोआ। बताइए क्या होता है? बैक्टीरिया, है ना। जब दूध के अंदर हम पुराना कोई दही मिला देते हैं, वे मिला देते हैं, तो क्या होता है? मट्ठा मिलाने पर क्या होता है? तो वो दही में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, दही में कन्वर्ट हो जाता है। लैक्टोबैसिलस होता है ना, lactobacillus in that curd और whey sample starts to grow, they convert the lactose into lactic acid. Lactic acid बन जाता है, दही में पाया जाता है लैक्टिक एसिड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फंक इन्वेंटेड, फंक ने किस चीज़ का आविष्कार किया था? विटामिन है, हार्मोन्स है, प्रोटीन है, एंजाइम है, तो क्या रहेगा सही आंसर? फंक ने किस चीज़ का इन्वेंशन किया? फंक ने इन्वेंशन किस चीज़ का किया है? तो इन्वेंशन किया है इन्होंने किसका? विटामिन्स का, ठीक है, विटामिन्स का इन्वेंशन किया गया फंक के द्वारा। विटामिन्स आर, विटामिन क्या है भाई? ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, या फिर नन ऑफ these, इनमें से कुछ नहीं, ठीक है। क्या है विटामिन? तो विटामिन क्या है? विटामिन है जी आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड। क्या है? कार्बनिक यौगिक, ठीक है। तो कार्बनिक यौगिक हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, वो आपके विटामिन। चलिए आगे बढ़ते हैं। In which category of food is the most amount of calories per unit? भोजन की किस श्रेणी के प्रति इकाई में कैलोरो, कैलोरी की मात्रा अधिकतम है? विटामिन, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट या फिर प्रोटीन्स? किसमें फैट, कैलोरी की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है? कैलोरी किसमें सबसे ज़्यादा होगी प्रति इकाई में, है ना, पर यूनिट के हिसाब से? तो क्या राइट आंसर आएगा? फैट्स रहेगा। क्या राइट आंसर रहेगा? फैट्स, ठीक है, फैट्स हमारा सही आंसर रहेगा।
Among the following vegetables the maximum vitamin C is found in. निम्नलिखित में से किस सब्जी में अधिकतम विटामिन सी पाया जाता है? मिर्च, कद्दू, पी या फिर मटर यानी कि या फिर रेडिश यानी कि मूली। अधिकतम विटामिन सी किस में पाया जाता है? विटामिन सी पाया जाता है आपका किस में पाया जाता है विटामिन सी? तो वो पाया जाता है आपका चिली, ठीक है, इसमें मिर्च में। इन चारों के मुकाबले सबसे ज़्यादा। वैसे तो पाया जाता है आंवले में, आंवला सबसे ज़्यादा भरपूर होता है विटामिन सी, है ना। विटामिन सी क्या है chemical name? Ascorbic acid. Ascorbic acid बोला जाता है किसको? विटामिन सी को। विटामिन सी का केमिकल नेम याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। The main source of vitamin K is, vitamin K का मुख्य स्रोत क्या है? स्नैक, पालक, मिल्क, घी या फिर दलहन, पल्सेस। विटामिन के सबसे ज़्यादा किस में मिलता है? विटामिन के, विटामिन के सबसे ज़्यादा किस में मिलता है? हरे पत्तेदार सब्जियां, हरे पत्तेदार सब्जियां यानी कि पालक में, ठीक है। हरे पत्तेदार सब्जियों में सबसे ज़्यादा क्या होता है? विटामिन पी पाया जाता है, ठीक है, ठीक है, green leaves vegetables. Which drug is use to cure hypertension? उच्च रक्तचाप का इलाज करने के लिए किस दवा का उपयोग किया जाता है? कौन सी दवा है जिस जिसका उपयोग किया जाता है हाइपरटेंशन में या हाई ब्लड प्रेशर? हाइपरटेंशन बोले, हाई ब्लड प्रेशर बोले। ऑप्शन है रेजरेनेट, डाइजेपॉम, फॉलिक एसिड, हाइड्रोलॉजिन। तो क्या सही विकल्प रहेगा? सही विकल्प रहेगा बच्चों इसका हाइड्रोलॉजिन, ठीक है, हाइड्रोलॉजिन राइट आंसर है D option. What is the basic unit of heredity? अनुवांशिकता की बुनियादी इकाई क्या है? अनुवांशिकता की बुनियादी इकाई क्या है? डीएनए, आरएनए, क्रोमोसोम या फिर जीन, ठीक है। तो बुनियादी इकाई क्या रहेगी? हेरिडिटी, यानी कि आपका राइट आंसर रहेगा यहाँ पर, क्या रहेगा यहाँ पर राइट आंसर आपका? वो रहेगा जीन, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन जीन यहाँ पर राइट आंसर आपका रहेगा, ये रहा ना जीन, ठीक है। और जिन बच्चों ने शेयर नहीं किया है शेयर भी करें, शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जैसे कि मैंने आपसे बोला है। क्वेश्चन है forty number, forty one number, which drug is used for pain relief? दर्द निवारण के लिए किस ड्रग का इस्तेमाल किया जाता है? तो दर्द निवारक के लिए कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं, किसका इस्तेमाल करते हैं हम, किसका करते हैं? तो क्या है आंसर? ट्रामाडोल, ठीक है, ट्रामाडोल राइट आंसर रहेगा, ठीक है, ट्रामाडोल राइट आंसर रहेगा। आगे चलते हैं।
जल्दी से, क्योंकि क्लास का टाइम हो जाता है, फिर मेरे पाँच बजे प्लस पे क्लास होती है ना अकेडमी प्लस पर, तो उससे पहले क्लास कंप्लीट करनी पड़ती है। Who is commonly known as the father of microbiology? Microbiology का पिता किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? Robert Hooke, Antonie van Philip van Leeuwenhoek, Carl Linnaeus या फिर चार्ल्स डार्विन। तो राइट आंसर है ल्यूवेनहॉक, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ल्यूवेनहॉक, एंटोनियो वॉन ल्यूवेनहॉक, ठीक है, इन्हें ही माइक्रोबायोलॉजी का फादर कहा जाता है, father of microbiology. Study of classification of organism is known as, जीवों के वर्गीकरण का अध्ययन किसके रूप में जाना जाता है? सेप्ट्रोलॉजी, वायरोलॉजी, टैक्सोनॉमी, फिजियोलॉजी। बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? वर्गीकरण का अध्ययन कह रहे हैं तो टैक्सोनॉमी ही रहेगा, ठीक है। कार्ल लीनियस अभी हमने पढ़ा था, वर्गीकरण विज्ञान के पिता कार्ल लीनियस, ठीक है, तो वही टैक्सोनॉमी राइट आंसर हमारा रहेगा। The yellow colour of human urine is due to, मानव मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? बाइल सॉल्ट्स, कोलेस्ट्रॉल, लिम्फ या फिर यूरोक्रोम। राइट आंसर रहेगा यूरोक्रोम। पीला रंग होने का कारण यूरोक्रोम, इसको यूरो यूरोबिलिन भी बोला जाता है, ठीक है, ये भी याद रखें। कभी कभी यूरोबिलिन ऑप्शन में दे देगा, कभी यूरोक्रोम बोल देगा, तो दोनों ही नाम से इसको जाना जाता है, दोनों ही नाम आप याद रख के चलेंगे। Candela is a unit of measuring, candela मापने की एक इकाई है, किस चीज़ को मापने की इकाई है candela? Humidity, luminous intensity, rainfall या फिर टेम्परेचर। कैडेला से हम क्या चीज़ मापते हैं? तो कैडेला से मापा जाता है प्रकाश तीव्रता, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ठीक है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी कैडेला से मापा जाता है। आगे बढ़ते हैं, what is the unit of atmospheric pressure? वायुमंडलीय दबाव की इकाई क्या है? वायुमंडलीय दबाव की इकाई क्या है? बार है, नॉट है, जूल है या फिर ओम है, ठीक है, तो किसमें नापा जाता है? तो राइट आंसर आएगा बार, ठीक है, बार में मापा जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा क्वेश्चन है कि one barrel of oil is equal to which of the following. एक बैरल तेल निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है? एक सौ इकतीस लीटर, एक सौ उनसठ लीटर, एक सौ उनासी लीटर या फिर दो सौ एक लीटर। तो बताइए क्या सही आंसर रहेगा? एक बैरल तेल निम्नलिखित में से किसके बराबर है? तो राइट आंसर है वो आपका एक सौ उनसठ लीटर, ठीक है, one fifty nine litre.
What is measured in cusec? Cusec में क्या मापा जाता है? Purity of water, depth of water, flow of water, quantity of water. Cusec, cusec में क्या चीज मापा जाता है भाई? बोला जाता है ना कि वहां से उस बैराज से इतने क्यूसेक पानी छोड़ा गया, तो रहेगा फ्लो ऑफ वाटर, पानी का प्रवाह। ठीक है, किस प्रवाह से पानी को छोड़ा जा रहा है, तो पानी का प्रवाह, जिसको क्यूसेक को क्यूबिक फीट पर सेकेंड, ठीक है, क्यूबिक भाई क्यू सी यू से बना क्यूबिक और सेक से बना सेकेंड, तो क्यूबिक फीट पर सेकेंड, ठीक है, ये इसका रहेगा unit, is a unit of measuring the flow of water, पानी का प्रवाह। ठीक है, समझ रहे हैं ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, in human body vitamin A is stored in. मानव शरीर में विटामिन ए किसमें संग्रहित किया जाता है? लीवर में, पेनक्रियाज में, स्प्लीन में, स्टोमक में, आमाशय में। ठीक है, विटामिन ए कहाँ पर स्टोर होता है? कहाँ पर स्टोर होता है? तो होता है लीवर में। ठीक है, vitamin A is largely stored in the liver in the human body. The chemical name is retinol. Vitamin A को क्या बोला जाता है? रेटिनॉल बोला जाता है, रेटिनॉल। ठीक है, जो विटामिन ए का केमिकल नेम है। ठीक है, इसकी कमी से क्या होता है? नाइट ब्लाइंडनेस होता है। ठीक है, जिसको बोलते हैं हम रतौंधी। क्या बोला जाता है? रतौंधी, विटामिन ए की डेफिशिएंसी से। ठीक है, एक क्वेश्चन आपका बाकी है, चलते हैं उस पर। तो सभी बच्चे इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर लेना, जैसे कि मैंने आपको बता दिया है। The first alloy made by humans was, मनुष्य द्वारा बनाया गया पहला मिश्र धातु कौन सा है? तो वो रहेगा स्टील, पीतल, कांस्य या फिर हल्के स्टील। ठीक है, तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका? वो रहेगा आपका क्या रहेगा? ब्रॉन्ज। ठीक है, ब्रॉन्ज यानी कि कांस्य। ठीक है, तो ये हमारे 50 क्वेश्चन है। I hope कि सभी ने पूरे 50 क्वेश्चन किए होंगे, सभी बच्चों ने। जिन्होंने किए हैं वो अपना स्कोर शेयर जरूर से करें। मैं अभी नहीं पढ़ता, बाद में सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ कि आपने कितना कितना कैसे कैसे स्कोर किया है। ठीक है, पीडीएफ के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो आज के इस सेशन में मैं 40 एमसीक्यू आपको कंप्लीट करा कर चलूँगा। ठीक है, तो 40 एमसीक्यू जो कि बाइलिंगुअल रहेंगे एज यूजुअल हमेशा की तरह, तो बिल्कुल जुड़ें इस सेशन के साथ, बिल्कुल लास्ट तक वीडियो को लाइक ज़रूर से करें और शेयर ज़रूर से करें सभी व्हाट्सएप ग्रुप पर, टेलीग्राम पर, जहां पर भी आप जुड़े हुए हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़कर इस क्लास का बेनिफिट उठा सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिल्कुल फर्स्ट क्वेश्चन से, और पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। और पहला क्वेश्चन हमारे सामने आया है और क्वेश्चन है the resistance of semiconductor of heating. Heating पर अर्धचालक का प्रतिरोध क्या होता है? रिमेन्स रहेगा, डिक्रीज रहेगा, इंक्रीज रहेगा, नन ऑफ द अबव। जो भी स्टूडेंट क्लास के साथ जुड़े हुए हैं वो अपने साइड से अपना आंसर जरूर कमेंट करके चलें, और साथ में ही लास्ट में ये ये चेक करें कि उन्होंने इन 40 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चंस के राइट आंसर दिए हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये क्लास आपकी नॉलेज गेन करने के साथ साथ आपकी एक टेस्ट भी हो जाता है, आपकी नॉलेज को एक टेस्ट करने का भी काम ये कर रही है। ठीक है, तो बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा। तो सही आंसर है इसका वो हो जाता है जी डिक्रीज हो जाता है। हीटिंग पर चालक का प्रतिरोध क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है। ठीक है, साथ ही आपको इन सभी की पीडीएफ मिल जाएगी। अगर आप रेगुलर क्लास में आते हैं तो आपको पीडीएफ मिलेगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, अगर उसे आप ज्वाइन करते हैं। लेकिन पीडीएफ केवल उन्हीं स्टूडेंट्स को मिलेगी जो डेली क्लास के अंदर आएंगे, डेली क्लास को पूरा अटेंड करेंगे और उसके बाद उनको वो पीडीएफ वहाँ पर मिलेगी। ठीक है, आयराम गैराम वाली स्थिति वाले बच्चों को यहाँ पर पीडीएफ प्रोवाइड करने का कोई प्रावधान हमारे पास नहीं है। ठीक है, laughing gas used as anaesthesia by doctors is, चिकित्सकों द्वारा संज्ञाहरण के रूप में उपयोग की जाने वाली हसिंग गैस क्या है, मतलब जो हंसाने वाली गैस है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका? इसका सही विकल्प रहेगा नाइट्रस ऑक्साइड। ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड जिसको हम बोलते हैं एन टू ओ, हंसाने वाली गैस। ठीक है, जो कि एनेस्थेसिया गैस है। ठीक है, याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है soda water obtained by passing carbon dioxide in water is, पानी में से कार्बन डाइऑक्साइड गुजार कर प्राप्त सोडा वाटर क्या होता है? एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बेसिंग इन नेचर है, एसिडिक इन नेचर है, या फिर रिड्यूसिंग एजेंट है। क्या सही विकल्प रहेगा बताइए। तो इसका सही आंसर है एसिडिक इन नेचर। ठीक है, क्या राइट आंसर रहेगा? सी ऑप्शन, प्रकृति में अम्लीय है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है which is not Lewis acid. इनमें से कोई, इनमें से क्या लुइस एसिड नहीं है? लुइस लेविस एक ही बात है। ठीक है, A L C L three, B F three, N S three या फिर F E C L three. तो सही विकल्प क्या रहेगा? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जल्दी से बताइए क्या सही विकल्प है। तो चलिए मैं बता देता हूं, इसका सही आंसर है एन एस थ्री। ठीक है, एन एस थ्री राइट आंसर रहेगा, थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही विकल्प रहेगा। आगे बढ़ते हैं, इल्मेनाइट का एक अयस्क खनिज है। इल्मेनाइट इज एन ओर या फिर mineral of zinc, uranium, chromium या फिर टाइटेनियम। क्या सही आंसर रहेगा? सही विकल्प क्या रहेगा इसका बताइए जल्दी से। राइट आंसर है टाइटेनियम। ठीक है, टाइटेनियम यानी कि डी ऑप्शन सही आंसर रहेगा। A group of archaeobacteria is used in the production of, archaeobacteria का समूह किसके उत्पादन में उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है ईथेन है, मीथेन है, एसिड्स है, अल्कोहल्स है। ठीक है, तो छठा क्वेश्चन और बताएं इसका सही आंसर क्या हो सकता है। ठीक है, तो सही आंसर रहेगा इसका, इसका सही आंसर है आपका मीथेन। ठीक है, जो कि आर्चियोबैक्टीरिया के समूह किसके उत्पादन में प्रयोग किया जाता है? मीथेन के उत्पादन में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं बहुत तेजी के साथ। बहुत जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट क्लास चलती है, इसलिए मैं कमेंट आपके रीड नहीं करता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मेरा कमेंट पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं है, बिल्कुल ध्यान देता हूँ। ठीक है, बाद में सारे कमेंट पढ़ के चलता हूँ, आपने क्या डिमांड की, क्या नई चीज़ लानी चाहिए, तो बिल्कुल उसका भी welcome है। अगर आप चाह रहे हैं कि कुछ नई चीज़ें हम लेकर आएँ, ठीक है, तो बिल्कुल उसके लिए भी आपका welcome है, बिल्कुल आप बता कर चल सकते हैं। Is the most abundant element contain within living organism. जीवित जीवों में निहित सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन है, सल्फर है, कार्बन है या फिर फास्फोरस। जीवित जीवों में निहित सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, बताइए जल्दी से। तो सही आंसर रहेगा सातवें क्वेश्चन का, वो है आपका ऑक्सीजन। ठीक है, first option oxygen right answer रहेगा। ठीक है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये आपके सामने। The slow growth of the human body is caused due to the deficiency of which of the following. निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण मानव शरीर की धीमी वृद्धि होती है? फैट्स है, विटामिन्स है, हार्मोन्स है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प रहेगा हार्मोन। ठीक है, सी ऑप्शन। जो अगर हार्मोन की सम, कमी होती है बॉडी के अंदर, मनुष्य की ह्यूमन बॉडी में अगर हार्मोन की कमी होती है तो क्या होता है, शरीर जो है ग्रोथ जो करता है वो बहुत धीरे धीरे करता है, है ना, स्लो ग्रोथ होती है। तो हार्मोन बिल्कुल एकदम सही होना चाहिए, सही उनकी ग्रोथ होनी चाहिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। One of the following is most suitable for study of mutations. Mutation के अध्ययन के लिए निम्न में से सबसे उपयुक्त क्या है? हल्पोलाइड्स है, डिप्लोलॉइड्स है, टेट्राप्लॉइड्स है या फिर पॉलीप्लॉइड्स है। सो, बताइए कि सही विकल्प क्या रहेगा, इस नौवें क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर है इसका हेल्पेलॉइड्स। ठीक है, ए ऑप्शन हेल्पेलॉइड। म्यूटेशन के अध्ययन के लिए निम्न में से सबसे उपयुक्त कौन सा है? हेल्पेलॉइड्स। और यहाँ पर जितने भी देखिए क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन हैं, देखो बच्चों, ऐसे क्वेश्चन हैं जिनके कि जो आपको थोड़े से टफ लग रहे हैं, जो आपको न्यू लग रहे हैं, तो उनको आप नोट कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं या उसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं, है ना। या फिर जब आपको पीडीएफ मिल जाएगी उसमें आप उसको मार्क कर सकते हैं कि भाई ये क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन है जो दिक्कत करते हैं। तो यही एनालिसिस होता है हमारे किसी भी टेस्ट का एनालिसिस क्या है, जब तक हम चीज़ों को एनालाइज नहीं करेंगे तब तक एक अच्छा खासा स्कोर नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो एनालाइज करना, खुद से एनालाइज करना बहुत ज़्यादा जरूरी है जब भी आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं।
Linseed is a rich source of, अलसी जो होती है वो किसका एक समृद्ध स्रोत है? विटामिन सी है, ओमेगा थ्री फैसेट एसिड है, फैटी एसिड है, एसेंशियल अमीनो एसिड्स है, या फिर एंटीऑक्सीडेंट है। तो बताइए सही विकल्प क्या रहेगा इस क्वेश्चन का? चार ऑप्शन आपको दिए हैं। अलसी किसका एक समृद्ध स्रोत है? तो राइट आंसर है ओमेगा थ्री फैटी एसिड, ठीक है, B option, omega three fatty acid जो कि अलसी जिसका एक समृद्ध स्रोत है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसको भविष्य की धातु कहा जाता है? Which of the following is called future metal? Steel, तांबा, लोहा या फिर टाइटेनियम। बताइए, स्टील है, तांबा है, लोहा है, टाइटेनियम है, क्या सही विकल्प रहेगा? तो सही विकल्प है इसका टाइटेनियम, ठीक है, जिसको भविष्य की धातु कहा जाता है, फ्यूचर मेटल बोला जाता है, ठीक है, फ्यूचर मेटल। एक फ्यूचर फ्यूल पढ़ते हैं हम, भविष्य का ईंधन, भविष्य का ईंधन फ्यूचर फ्यूल पढ़ते हैं, है ना, जानते हैं ना, वो किसको को बोला जाता है? हाइड्रोजन को बोला जाता है, हाइड्रोजन को बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पर बात कर रहे हैं हम मेटल की, तो वो रहेगी आपकी टाइटेनियम। लाइक एंड शेयर कर दीजिए बच्चों, जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, केवल क्लास में आ गए हैं, तो आपका परम कर्तव्य है सबसे पहले लाइक कर दीजिए क्लास को। दूसरा कर्तव्य है कि क्लास को शेयर कर दीजिए। दो कर्तव्य जरूर निभाएं, ठीक है भाई। गुरु दक्षिणा में कुछ तो देना होता है, तो ये दो गुरु दक्षिणा दीजिए, एक तो लाइक कीजिए खुद से और दूसरा शेयर जरूर से कीजिए। एक बार को लाइक नहीं करेंगे काम चल जाएगा, लेकिन शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डूबते हुए सूर्य का रंग लाल किसके कारण होता है? The colour of the setting sun is red due to, परावर्तन है, अपवर्तन है, प्रकीर्णन है, विवर्तन है। चलिए सही सही विकल्प है प्रकीर्णन, स्केटरिंग। डूबते हुए सूर्य का रंग लाल होता है, वो किसके कारण होता है? Scattering. The colour of the setting sun is red due to scattering, प्रकीर्णन के कारण होता है ऐसा, सही है ना। आगे बढ़ते हैं। प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसे क्या कहते हैं? Light is made up of small particles called atom, neutron, positron, photons. तो बताइए क्या रहेगा आंसर? तो राइट आंसर है इसका फोटॉन्स, ठीक है, डी ऑप्शन। जो प्रकाश छोटे छोटे कणों से जो मिलकर बनता है उसे बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं? फोटोन, ठीक है, वो फोटोन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है ऊष्मा किसके द्वारा संचालित होती है? हीट इज पावर्ड बाय, ऊष्मा किसके द्वारा संचालित होती है? हीट इज पावर्ड बाय विकिरण है यानी कि रेडिएशन, संवहन है यानी कि कन्वेक्शन, चालन है यानी कि कंडक्शन, या फिर ये सभी यानी कि ऑल दीज. ऊष्मा किसके द्वारा संचालित होती है? तो बताइए सही विकल्प क्या रहेगा? तो ये है ये सभी, ऑल दीज, रेडिएशन, कन्वेक्शन, ठीक है, कंडक्शन, यानी कि तीनों ही सही है। ऊष्मा is powered by radiation, convection and conduction.
न्यूक्लियर रिएक्टर में मंदक के रूप में किसे प्रयोग में लाया जाता है? Who is used as a diluent in a nuclear reactor? Cadmium है, कैडमियम है, डिस्टिल वाटर है, हैवी वाटर है, या फिर तीनों है? बताइए। न्यूक्लियर रिएक्टर जो होता है, हमारा न्यूक्लियर रिएक्टर है, उसमें हम मंदक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो राइट आंसर रहेगा भारी जल। ठीक है, भारी जल, हैवी वाटर। हैवी वाटर किसे बोला जाता है? हैवी वाटर, भारी जल, बताएगा कोई मुझे? डी टू ओ, ठीक है, ड्यूटीरियम, ड्यूटीरियम ऑक्साइड, ठीक है, ड्यूटीरियम ऑक्साइड, भारी जल जिसको बोला जाता है। चलिए सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक आंसर है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसे आत्महत्या की थैली के रूप में जाना जाता है? सेंट्रोसोम है, लाइबोसोम है, राइबोसोम है, पाइबोसोम है। Which of the following is known as suicide bag? Suicide bag के नाम से किसको जाना जाता है, किसको आत्महत्या थैली के रूप में जाना जाता है? तो वो होगा आपका यहाँ पर, यहाँ सी ऑप्शन नहीं है, ये हिंदी में गलत दे रखा है, ये रहा लाइबोसोम, लाइसोसोम होगा ये, लाइसो, ठीक है, लाइसोसोम, बी ऑप्शन, ठीक है, करेक्ट कर लेना इसको पीडीएफ में भी। हिंदी वाले, हिंदी वाले बच्चे ध्यान रखें, हिंदी में गलत दे रखा है, हिंदी में और इंग्लिश में सही है। तो लाइसोसोम होता है ये, ठीक है, लाइसोसोम, जिसको आत्महत्या की थैली कहते हैं, सुसाइड, सुसाइड बैग बोला जाता है, ठीक है, लाइसोसोम, ध्यान रखेंगे। शरीर के सभी अंगों का तापक्रम बनाए रखने के लिए कौन मदद करता है? रक्त है, यकृत है, किडनी है, कोशिका है। Who helps to maintain the temperature of all the organs of the body? Blood, liver, kidney या फिर सेल। तो राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर आया आपका ब्लड, ठीक है, ब्लड, जो कि शरीर के सभी अंगों का तापक्रम बनाए रखने के लिए मदद करता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है कि एलर्जी के उपचार के लिए कौन सी दवा प्रयोग में लाई जाती है? सल्फर डाई ऑक्साइड है, सल्फर डाई, केवल सल्फर डाई है, टेट्रामाइसिन है, क्लोरोमाइसेटीन है, ठीक है, एक्डी हिस्टामिनेसिस है, ठीक है। तो एलर्जी में कौन सी दवा इस्तेमाल की जाती है? बताएं सही आंसर।
तो राइट आंसर रहेगा एंटीहिस्टामिनेसिस। ठीक है, एंटीहिस्टामिनेसिस जो कि मेडिसिन है, किस चीज़ में इस्तेमाल करते हैं, किसके ट्रीटमेंट में, एलर्जी के ट्रीटमेंट में हम इसको इस्तेमाल करके चलते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि अनुवांशिकी के लिए कौन उत्तरदायी है? Who is responsible for genetics? RNA, DNA, WBC या फिर पीएच? तो सही विकल्प है आपका यहाँ पर DNA, di ribonucleic acid. DNA की full form di ribonucleic acid, deoxy ribonucleic acid. ठीक है, विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम है, वोल्ट है, एम्पियर है, कूलाम है। What is the SI unit of potential difference? तो राइट आंसर रहेगा इसका वोल्ट। ठीक है, वोल्ट। विभवांतर का यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस की हम बात कर रहे हैं तो उसका एसआई यूनिट रहेगा आपका वोल्ट। तो यहाँ पर आपके 20 क्वेश्चन यहाँ तक अभी तक कंप्लीट हो गए हैं, अभी 20 बाकी हैं, यानी कि अभी आधी क्लास हो गई, आज 40 क्वेश्चन करा रहा हूँ ना, और आधी क्लास बाकी है। तो बिल्कुल जुड़े रहें अंत तक और अपने आप को चेक करते रहें। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक आ, क्लास को लाइक नहीं किया है, लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया है शेयर भी ज़रूर से करें। शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, शेयर करेंगे बाकी बच्चे जुड़ेंगे, वो लाइक करेंगे, हमें मोटिवेशन मिलेगा। तो इसलिए स्वार्थी ना बने, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। और पीडीएफ डाउनलोड करने वाले जो रेगुलर स्टूडेंट है उनको पीडीएफ भी मिल जाएगी। ठीक है, the function of ball bearings in a wheel is, एक पहिए में बॉल बेयरिंग का क्या कार्य है? पहिए में बॉल बेयरिंग का काम क्या है बताइए। पढ़िए इसको ध्यान से। घर्षण को बढ़ाने के लिए, गतिज घर्षण को रोलिंग घर्षण में परिवर्तित करने के लिए, स्थैतिक घर्षण को गतिज घर्षण में परिवर्तित करना या फिर सुविधा के लिए। तो क्या सही विकल्प रहेगा इसका? इसका सही आंसर रहेगा आपका to convert kinetic friction into rolling friction, गतिज घर्षण को रोलिंग घर्षण में परिवर्तित करना। ये काम होता है किसका? बॉल बियरिंग का। Which one of the following has the highest value of specific heat? निम्नलिखित में से किसमें विशेष ऊष्मा का उच्चतम मूल्य है? ग्लास है, कॉपर है, लेड है, वाटर है। बताइए इनमें से किसमें विशेष ऊष्मा का उच्चतम मूल्य है?
स्पेसिफिक हीट की बात पूछ रहे हैं, राइट आंसर क्या रहेगा? वाटर, ठीक है, जल, पानी, ठीक है, जल। Next question, who invented cinema? Thomas Alva Edison, Nicholas and John Lumiere, William Murdoch, doctor J Brandenberger. Cinema का आविष्कार किसने किया था? सिनेमा का इन्वेंशन किसने किया है बताइए जल्दी से। चारों ऑप्शन दिए गए हैं, तुम सिनेमा देखते हैं उस सिनेमा का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? तो सही आंसर रहेगा निकोलस एंड जॉन लूमियर, ठीक है, ठीक है ना, निकोलस एंड जॉन लूमियर। यहाँ पर गलत दे रखा है, इसको करेक्ट कर लेना, जिसको डाउट है वो गूगल में चेक भी कर लेना अगर किसी को डाउट लगे तो। वो इन्वेंटेड ऑप्टिकल फाइबर, वैसे सही पढ़ाया जा रहा है, कोई गलत नहीं पढ़ाया जा रहा आपको। ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किसने किया? ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किसने किया है? सैमुअल कोहेन, नरेंद्र कपानी, ठीक है, Percy L Spencer, T H Mahimaha. Optical fibre पूछा है, ऑप्टिकल फाइबर, राइट आंसर क्या है? नरेंद्र कपानी, ठीक है। प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है ऑप्टिकल फाइबर, ठीक है, total internal reflection of light. चलिए आगे बढ़ते हैं, पूछा जाता है ये भी सवाल। A falling drop of rain water acquires the spherical shape due to, बारिश के पानी की एक गिरती बूंद के कारण गोलाकार आकृति प्राप्त होती है, किसकी वजह से होती है? Viscosity, surface tension, atmospheric pressure या फिर ग्रेविटेशनल फोर्स। तो क्या सही विकल्प रहेगा इसका? तो सही विकल्प रहेगा इसका क्या रहेगा? सही आंसर रहेगा इसका वो रहेगा सरफेस टेंशन, ठीक है, सतह तनाव, सरफेस टेंशन जिसको पृष्ठ तनाव बोलते हैं, पृष्ठ तनाव बोला जाता है, सतह तनाव बोला जाता है, उसकी वजह से पानी की जो बूंद होती है वो गोलाकार होती है। Who measured the velocity of light first? प्रकाश के वेग को सबसे पहले किसने नापा था? गैलीलियो है, न्यूटन है, रोमर है, आइंस्टीन है। तो राइट आंसर क्या रहेगा? प्रकाश के वेग को सबसे पहले मापने का काम किस महान शख्सियत ने किया? तो कौन है वो? वो है जी रोमर। क्या नाम है उनका? रोमर। रोमर के द्वारा सबसे पहले वेलोसिटी ऑफ लाइट को मेजर किया गया था। The swing of spinning cricket ball in air can be explained on the basis of. हवा में घूमती हुई क्रिकेट बॉल के स्विंग को किस आधार पर समझाया जाता है? स्विंग करती है ना बॉल, जब हवा में घूमती जाती है चक्रण करते हुए और एकदम टप्पा खा के एकदम स्विंग करती है।
ठीक है, आजकल रिवर्स स्विंग आपने देखी होगी, वो दो बार घूम जाती है, दो जानी थी किस डायरेक्शन में, किसी और डायरेक्शन में चली जाती है, हवा में ही घूम जाती है। तो क्या है वो, किस आधार पर समझाया जाता है उस सिद्धांत को? तो वो होता है आपका बर्नौली थ्योरम, बर्नौली की प्रमेय। ठीक है, बर्नौली की प्रमेय के आधार पर हवा में घूमती है क्रिकेट बॉल स्विंग करती है। अम्लीय श्रवण किसी की विशिष्टता है? Whose speciality of acidic hearing? मुख गुहिका, बक्कल कैविटी जिसको बोलते हैं, जठर गैस्ट्रिक, क्षुद्रांत बेसिलस हो गया, वृद्धांत लार्ज इंटेस्टाइन हो गया। हिंदी के कितने खतरनाक खतरनाक वर्ड दिए हैं, जबकि इंग्लिश में सब चीज़ें आपको क्लियरली समझ में आ रही होंगी, है ना। तो इसलिए इंग्लिश पे भी थोड़ा सा ध्यान रखा करो। राइट आंसर रहेगा जठर, इसको कहते हैं गैस्ट्रिक। ठीक है, चलिए लाइक शेयर बढ़ते रहने चाहिए, रुकने नहीं चाहिए। आगे बढ़ते हैं। हेपेटाइटिस क्या है? हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस क्या है? हृदय रोग है, हार्ट डिसीज है, फेफड़े का रोग, लंग डिसीज, जिगर का रोग, लिवर डिसीज, या फिर वृक्क रोग, किडनी डिसीज। बताइए क्या है हेपेटाइटिस? ये क्या है? जिगर का रोग, लीवर डिजीज है। हेपेटाइटिस जो है वो किससे संबंधित है? लीवर से संबंधित है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल आमाशय रस में रहता है? Which of the following acid remains in gastric juice? Hydrochloric, nitric, sulphuric, ascorbic. Which of the following acid remains in gastric juice? तो बताइए, राइट आंसर रहेगा इसका हाइड्रोक्लोरिक। ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक राइट आंसर रहेगा, सही विकल्प रहेगा हाइड्रोक्लोरिक। तीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, अभी भी दस क्वेश्चन बाकी हैं। तो जो बच्चे लास्ट में जुड़े हैं, लेट जुड़े हैं, तो दस क्वेश्चन का टारगेट सेट कर सकते हैं अपने लिए, और एक टारगेट सेट बना सकते हैं कि मुझे दस सही करने हैं या नौ सही करने हैं, आठ करने हैं, सात करने हैं, तो जो भी है उस हिसाब से अपनी प्रिपरेशन को बना सकते हैं। अपना एक टारगेट सेट कीजिए, उससे क्या होता है, उससे हमारा पढ़ने में किसी भी चीज़ में इन्वॉल्वमेंट हमारी बढ़ जाती है। ठीक है, हमारा उसमें इंटरेस्ट बढ़ जाता है। किसी भी पढ़ाई को करते हैं ना, अगर उसमें चैलेंज है हमारे सामने तो बढ़िया मज़ा आता है ना फिर पढ़ने में। तो दस क्वेश्चन का चैलेंज बना लो अपने लिए सभी बच्चे, एक बार देखते हैं कि अगले जो पहले से जुड़े हैं वो भी दस का चैलेंज बना लो, और जो नए जुड़े हैं वो भी दस का चैलेंज बना लो, और देखते हैं कि दस में से आप कितने कितने ठीक कर पाते हैं। ठीक है, तो प्रोटीन को निम्नलिखित में से क्या माना जाता है? Which of the following is considered a protein?
शरीर का निर्माण करने वाला यानी कि बॉडी बिल्डर, ऊर्जा उत्पादक यानी कि एनर्जी प्रोड्यूसर, विनियामक यानी कि रेगुलरिटी, रेगुलेटरी या फिर स्थूलतावर्धक। ठीक है, तो बताइए प्रोटीन को क्या कहा जाता है? आसान क्वेश्चन है। तो क्या रहेगा सही विकल्प? सही विकल्प क्या रहेगा? सही विकल्प रहेगा शरीर का निर्माण करने वाला, बॉडी बिल्डर। ठीक है, बॉडी को बिल्ड करने वाला प्रोटीन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा प्रदान नहीं करता? Which of the following does not provide energy? Fat, protein, vitamin या फिर कार्बोहाइड्रेट। इनमें से कौन जो है आपको एनर्जी नहीं देता, ऊर्जा प्रदान करने का काम नहीं करता, तो कौन है? तो वो है आपका भाई, अपना भाई, कौन भाई? विटामिन्स। ठीक है, फंक ने किया था इन्वेंशन विटामिन्स का, vitamin A, vitamin B, B का पूरा कॉम्प्लेक्स, सी डी ई के, है ना। तो ये क्या होते हैं? ये ऊर्जा प्रदान नहीं करते, ठीक है। मानव जठर में प्रोटीन के लिए उत्तरदायी एक अनुकूलतम परिवेश है। The optimal environment responsible for protein in human gastric is alkaline, acidic यानी कि अम्लीय है, उदासीन, डिसइंटरेस्टेड या फिर बेसिक। राइट आंसर है अम्लीय, एसिडिक। ठीक है, एसिडिक यानी कि अम्लीय राइट आंसर रहेगा। मछलियों के यकृत तेल में किस चीज़ की प्रचुरता होती है? What is the abundance of fish liver oil? Vitamin A, vitamin C, vitamin D या फिर विटामिन ई। मछलियों के यकृत तेल में किस चीज़ की प्रचुरता होती है, क्या पाया जाता है? तो पाया जाता है आपका विटामिन डी। ठीक है, विटामिन डी, विटामिन डी मछलियों के यकृत तेल में मिलता है। और कहाँ मिलता है विटामिन डी? और कहाँ मिलता है? सनलाइट से। ठीक है, सनलाइट से बहुत प्रचुर मात्रा में हमें विटामिन डी मिल जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लाइक शेयर करते रहो बच्चों। लीवर किसका भरपूर स्रोत है? Liver is a rich source of, liver is a rich source of sugar, वसा घुलनशील विटामिन, फैट सोल्यूबल विटामिन, खनिज, protein. Keep it up all students, बहुत बढ़िया कर रहे हैं सभी, आंसर दे रहे हैं, बढ़िया, इसी तरह से देते रहे लास्ट तक। तो लीवर किसका भरपूर स्रोत होता है? तो क्या सही आंसर रहेगा? फैट सोल्यूबल विटामिन। ठीक है, वसा घुलनशील विटामिन।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी मद विटामिन है? Which of the following item is vitamin? भाई कैरोटीन है, राइबोफ्लेविन है, इंसुलिन है, एड्रेनालिन है। ठीक है, तो बताइए कौन सी मद जो है यहाँ पर विटामिन है। चलिए राइट आंसर दिया यहाँ पर बच्चों ने राइबोफ्लेविन। एक बार इसमें कमेंट में राइबोफ्लेविन को कौन सा विटामिन कहा जाता है, कौन सा विटामिन है वो मुझे बता दो, कौन सा विटामिन होता है, ठीक है, राइबोफ्लेविन, वो भी मुझे बता दो एक बार। ठीक है, हम इतने चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आगे बढ़ते हैं। विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग रिकेट्स में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? Which part of the body is affected in the disease rickets caused by vitamin D deficiency? Skin है, हेयर है, बोन है, ब्लड है। तो बताइए रिकेट्स जो विटामिन डी की डेफिशिएंसी से होता है तो उसमें कौन से बॉडी का पार्ट जो है वो इफेक्ट होता है? तो वो होती है आपकी बोन्स। ठीक है, अस्थियां कमजोर होने लगती हैं, बोन्स, बोन्स पर इफेक्ट पड़ता है। ठीक है, हड्डियों पर इफेक्ट पड़ता है। टेबल शर्करा किस प्रकार की शर्करा है? What type of sugar is table sugar? ठीक है, फ्रक्टोज है, गैलेक्टोज है, ग्लूकोज है, सुक्रोज है। ठीक है, बताइए कि सही विकल्प क्या रहेगा। टेबल शर्करा की बात पूछी जा रही है तो राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा यहाँ पर हमारा सुक्रोज। ठीक है, सुक्रोज सही विकल्प होगा जो कि टेबल शर्करा है। वह कौन सी धातु है, धातु कौन सी है जो विटामिन बी ट्वेल्व का एक घटक है? What is the metal that is a component of vitamin B twelve? Iron है, मैग्नीशियम है, जिंक है, कोबाल्ट है। ठीक है, ये कह सकते हैं कि विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सी आ, मेटल जो होती है वो पाई जाती है, या कौन सी मेटल एक घटक है, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व का। तो राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा कोबाल्ट। ठीक है, क्या बोला जाता है इसको? साइनोकोबाल्मिन, साइनोकोबाल्मिन बोला जाता है ना, इसीलिए क्योंकि उसमें कोबाल्ट पाया जाता है, कोबाल्ट होता है। थर्टी नाइन क्वेश्चन हो गए हैं, थर्टी नाइन क्वेश्चन हो गए हैं, एक लास्ट क्वेश्चन बचा है। हैं, आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन पर। लाइक शेयर कर दीजिए जिन बच्चों ने नहीं किया है अभी तक, और शेयर जरूर से कर दें सभी बच्चे, शेयर जरूर से कर दें। लाइक तो कर ही दिया होगा, लाइक करना तो सबसे आसान काम है, सामने होता है, ब्लैक को ब्लू करना होता है, बट शेयर करना थोड़ा सा बच्चों को मुश्किल लगता है, है ना। लेकिन अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, जब इतनी मेहनत कर सकते हैं, तो क्या आप हमारे लिए एक शेयर नहीं कर सकते? हम इतने लिए आपके लिए इतने बेहतर कंटेंट, इतने बढ़िया क्वेश्चंस लेकर आते हैं, क्या आप हमारे लिए एक शेयर नहीं कर सकते?
तो प्लीज़ आपसे है कि शेयर, रिक्वेस्ट है कि शेयर जरूर करें। किस विटामिन की कमी होने पर प्रणाशी रक्ताल्पता हो जाती है? Which vitamin deficiency cause blood poisoning? B five, vitamin B five, vitamin B six, vitamin B twelve या फिर विटामिन सी। तो बताएं सही विकल्प क्या रहेगा इस क्वेश्चन का। चलिए राइट आंसर रहेगा विटामिन बी सिक्स। तो यहाँ हमारे 40 क्वेश्चन कंप्लीट हुए। सभी बच्चे मुझे अपना एक बार स्कोर बता दें कि आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, ठीक है, अटेम्प्ट किए और कितने सही किए। मान लीजिए आपने 40 के 40 अटेम्प्ट किए हैं तो इस तरह से बताएं। मान लीजिए 35 सही हैं, 40, ठीक है, थर्टी फाइव स्लैश फोर्टी। किसी ने 28 किए और क्वेश्चन अटेम्प्ट 35 ही किए हैं तो 28 35। तो इस तरह से मुझे सभी बच्चे एक बार, अ, कमेंट बॉक्स में बताकर तभी जाएं, ठीक है। और जिन बच्चों को पीडीएफ चाहिए वो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, अभी मैं पीडीएफ वहाँ पर प्रोवाइड करा दूंगा आपको, ठीक है। पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, बल्कि ये वाली पीडीएफ तो मैंने डाल रखी होगी, देख लेना आप। हाँ ये वाली तो मैंने डाल रखी है, ठीक है। चलिए तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करके चलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करके चलें ताकि आपको आने वाले सभी क्लासेस के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहे। चलिए फिर बाय, गुड डे।